इक्विलिब्रियम में हम लोगों ने आधे से ज़्यादा चैप्टर तो देखो ख़त्म कर दिया है। आज हम एक नया टॉपिक सीखेंगे, Degree of Dissociation. और Degree of Dissociation कुछ ऐसा अलग तूफानी किस्म का टॉपिक नहीं है कि ये कुछ नया पैदा हुआ है, कुछ नया कंसेप्ट हमें सीखना है। आपने अभी तक जितनी भी केमिकल इक्विलिब्रियम पढ़ी या जितनी भी केमिकल इक्विलिब्रियम सीखी, बस उसमें हम थोड़ा सा चेंज ला रहे हैं और वो कहने को कोई चेंज नहीं है, बेसिकली एक सादी सिंपल मैथमेटिक्स है और कुछ भी नहीं। So chemical equilibrium and ionic equilibrium, both these chapters are mathematics, a pure mathematics. आप इसमें मैथमेटिक्स करते हो, कैलकुलेशंस करते हो, बस। तो अभी हम डीओडी पढ़ेंगे, उसके बाद यानी कि Degree of Dissociation, उसके बाद एक और इजी टॉपिक पढ़ेंगे रिएक्शन क्वोशेंट, फिर एक तीसरा टॉपिक पढ़ेंगे ली चैटलियर प्रिंसिपल। तो एकदम जो बेसिक केमिकल इक्विलिब्रियम है ना वो खत्म हो गया। फिर आएँगे तूफानी दो आपके टॉपिक्स जो मेंस में कभी नहीं पूछे जाते हैं जनरली, साइमल्टेनियस इक्विलिब्रिया, ये केमिकल इक्विलिब्रियम का एक अनटच्ड टॉपिक रहता है। अ, जैसे हम लोगों को तुम्हें याद होगा मोल कंसेप्ट में हमने पढ़ा था पैरेलल रिएक्शंस कैसे सॉल्व करते हैं, सीरीज वाली रिएक्शंस कैसे सॉल्व करते हैं, ठीक है, और उसमें भी कुछ कंडीशंस लगाएँगे हम कि कब क्या बदल रहा है वगैरह वगैरह। एंड, uh, तीसरा टॉपिक जो मैंने कहा था मैं सबसे आखिरी में पढ़ाऊंगी, केमिकल इक्विलिब्रियम का थर्मोडायनेमिक्स के साथ रिलेशनशिप क्या है, ठीक है। बस उसके बाद थोड़े बहुत न्यूमेरिकल्स प्रैक्टिस में लेकर आएंगे इस टॉपिक से रिलेटेड और ख़त्म हो गई हम लोगों की कहानी केमिकल इक्विलिब्रियम की। तुम्हें लग रहा होगा अरे भाई कितने जल्दी ख़त्म हो गया, तो एग्जैक्टली ये बहुत जल्दी ख़त्म हो गया। ये मैथमेटिक्स है ना, केमिकल बॉन्डिंग के जैसा प्रवचन नहीं है। तो आगे कंटिन्यू करते हैं। देखो हमें आज पढ़ना क्या है, हमें आज पढ़ना है DOD, that is Degree of Dissociation. ये वो टॉपिक है जो आप यहाँ पर भी पढ़ोगे, आपको इससे रिलेटेड या इससे मिलते जुलते स्टेटमेंट प्रॉब्लम्स आपको केमिकल काइनेटिक्स में मिलेंगे, ठीक है। इवन आप जहाँ जहाँ इस चीज़ की बातचीत करोगे ना कि रिएक्शन इतने समय में इतने इंटरवल तक पहुंची तो वगैरह वगैरह, आपको हर जगह ये चीज़ देखने को मिलेगी। हो सकता है कहीं पे इसका नाम बदल जाए, राइट। जैसे सोल्यूशन एंड कोलिगेटिव प्रॉपर्टीज़ में हम इसको वैंट हॉफ फैक्टर के नाम से जानते हैं, मतलब अलग है ऑब्वियसली दोनों का, बट आप जब पढ़ोगे तो आपको लगेगा दोनों सेम ही तो बता रहे हैं, दोनों सेम ही चीज़ जैसे तो लग रहे हैं, जैसे मैंने कहा। तो basically Degree of Dissociation is a very good mathematics, uh, का कंसेप्ट, इसको हमें बस समझना है और ख़त्म करना है। तो देखो सबसे पहला पॉइंट कि Degree of Dissociation को हम लोग अभी और आगे आने वाले किसी भी चैप्टर में हम लोग अल्फा आपका जो सिंबल है उससे इसको डिनोट करेंगे, ठीक है। ये हो गया हम लोगों का सबसे पहला पॉइंट। अच्छा, पॉइंट नंबर टू कि आखिर ये Degree of Dissociation यानी कि अल्फा ये किस बला का नाम है। तो तुम्हें जैसे यहाँ पे वर्ड दिख रहा है डिसोसिएशन, डिसोसिएशन का मतलब ही होता है किसी चीज़ से किसी चीज़ को तोड़ना, राइट, किसी चीज़ में से किसी चीज़ को तोड़ना। बहुत ही सिंपल सी बातचीत है। एग्जाम्पल करते हैं, अ, लेते हैं। मेरे पास ये एक फ्लावर है, ठीक है, ड्राइंग पुअर है थोड़ी सी मेरी स्किल्स, ये मान लेते हैं उसकी पेटल्स बनी हुई है। पहली पेटल है आपकी, ठीक है, ये दूसरी पेटल है, और उसके बाद ये मान लेते हैं तीसरी, यहाँ पे ये ले लो चौथी, और ये मेरे फ्लावर में टोटल पाँच पेटल्स हैं। अब इसके पास इनिशियली अगर मैं तुमसे पूछूँ कि मेरे पास टोटल पेटल्स कितनी है, इनिशियली पेटल्स मेरे पास एक फ्लावर में, ठीक है, पूरा जो तुमने बुके खरीद के ले आए हो उसमें नहीं, उस बुके का जो एक फ्लावर है उस एक फ्लावर के अंदर में इनिशियली पेटल्स कितनी है, तो आपने कहा कि पाँच है। चलिए बढ़िया है। अब मैंने कहा कि एक शैतान बच्चा आया और उसने क्या की, इसमें से दो पेटल्स तोड़ दी, ठीक है, तुम में से किसी शैतानी खोपड़ी ने इसकी दो पेटल्स तोड़ दी। अब तोड़ने के बाद अगर मैं तुमसे ये पूछूँगी कितनी बची, ठीक है, यहाँ से अब आफ्टर में दो देखो सीन लग सकते हैं, आफ्टर में दो सीन लगते हैं। पहला सीन ये लगता है कि कितनी बच गई, तो बच गई में तुम्हारा जवाब होगा कि तीन बच गई, और या फिर कोई तुमसे ऐसा भी पूछ सकता है आफ्टर में कि कितनी डिसोशिएट हुई, तो तुम ये भी बोल सकते हो कि वहाँ पे टोटल, अ, दो डिसोशिएट हुई। क्या ये बात समझ में आ रही है? तो बस इसी चीज़ को हम Degree of Dissociation कहते हैं। तो बेसिकली Degree of Dissociation ये कहता है कि अगर आपके पास एक मोल रिएक्टेंट होता, किसकी बात कर रहे हैं, एक मोल रिएक्टेंट, जैसे मैंने किसकी बात की थी, मैंने बात की थी एक फ्लावर की, तो for one mole of reactant में से आपके कितना वो टूट के प्रोडक्ट में कन्वर्ट हो गया, is known as आप लोगों का Degree of Dissociation. अगर मैं ये बोलूँगी एक फ्लावर में से कितनी पेटल्स टूट गई, ठीक है, टूटने के बाद उनका क्या हुआ is not our concern, but reactant तो ऑब्वियसली कन्वर्ट प्रोडक्ट में ही होने वाला है ना। तो एक मोल रिएक्टेंट में से, ठीक है, एक मोल रिएक्टेंट में से कितना रिएक्टेंट डिसोशिएट हुआ ताकि वो प्रोडक्ट में कन्वर्ट हो सके, तो उस चीज को ही हम लोग क्या कहते हैं, Degree of Dissociation कहते हैं। तो for one mole of reactant, for one mole reactant fraction of reactant dissociated, ठीक है, आपका रिएक्टेंट कितना टूटा, एक मोल में से आपका रिएक्टेंट कितना टूटा, दैट टूटा हुआ reactant, fraction of reactant dissociated ठीक है, क्यों डिसोशिएट हो रहा है, क्यों डिसोशिएट हो रहा है? क्योंकि टू कन्वर्ट इनटू प्रोडक्ट, ताकि वो खुद को किसमें कन्वर्ट कर सके, प्रोडक्ट में कन्वर्ट कर सके। टू कन्वर्ट इनटू प्रोडक्ट, ताकि वो खुद को प्रोडक्ट में कन्वर्ट कर सके। तो इस प्रोसेस में आखिर कितना रिएक्टेंट का पार्ट, ये part of reactant dissociated to convert itself into a product is known as आप लोगों का degree of dissociation, is known as degree of dissociation. खत्म हो गई बात, ठीक है, is known as degree of dissociation and it is written as alpha is equals to कितने मोल्स डिसोशिएट हुए, ठीक है, आपके पास कितने पेटल्स आपने तोड़ दिए। तो वैसे ही हम लोग बातचीत क्या कर रहे हैं, नंबर ऑफ मोल्स डिसोशिएटेड। अभी डिसोशिएटेड वर्ड तुम लोगों के लिए नया नहीं होना चाहिए, क्योंकि लास्ट क्लास में न्यूमेरिकल्स में मैंने कुछ, अ, न्यूमेरिकल्स कराए थे, तो उसमें आप लोगों ने ये चीज़ सुनी हुई है कि अच्छा हाँ डिसोशिएट क्या होता है। तो I don't think कि इसमें किसी को कोई इश्यू आएगा कि अच्छा ये तो हमने सुना ही नहीं था अभी तक। तो नंबर ऑफ मोल्स जो आपके डिसोशिएट हुए और डिवाइडेड बाय आप इनिशियली आपके पास कितनी पेटल्स थी, या फिर आप कह सकते हो आपने इनिशियली कितने मोल्स क्या किए थे, आपने लिए थे वो। So this is your alpha, this is your degree of dissociation, this is your DOD. So basically what do you mean by the term DOD? DOD means fraction of reactant that is dissociated. Dissociate हो गया, किस काम के लिए हुआ? ताकि वो खुद को प्रोडक्ट में कन्वर्ट कर सके, ठीक है, बस बात खत्म। अच्छा, how do you, uh, write alpha? Alpha can be written as number of mole dissociation divided by total number of moles, uh, initially which was taken. अच्छा, उसके अलावा ये जो आपने अल्फा निकाला, अब अगर कोई तुमसे इसी अल्फा का परसेंटेज ऑफ अल्फा पूछ लेता है तो उसमें कौन सी बड़ी बात है, alpha multiply by 100 will be known as percentage of alpha. ये मैं इसीलिए बता रही हूँ क्योंकि कई बार आप लोग ऐसे न्यूमेरिकल प्रॉब्लम के साथ आप टैकल करोगे जिसमें आपको ऐसा लिखा हुआ रहेगा कि रिएक्शन आपकी 60% डिसोशिएट हुई। समझाती हूँ मैं इसका मतलब क्या होता है। 60% डिसोशिएट हुई ऐसा आपको लिखकर मिलेगा, ठीक है, ऐसा आपको लिख के मिलेगा। अब इसका अर्थ क्या है, what do you mean by this term, इसको समझते हैं। देखो अ, किस तरीके से आपको समझाया जाए, जैसे कि इमेजिन करते हैं आपकी गाड़ी है, गाड़ी में आप जब खरीदने जाते हो उसमें लिखा रहता है ना कितने सीसी की बाइक है या फिर व्हाटएवर, उसका माइलेज क्या है, एक्सेट्रा एक्सेट्रा। अब मान लेते हैं तुम्हारी गाड़ी 1 लीटर पेट्रोल डलवाने पर 40 किलोमीटर लेट से चलती है। आइडियली जो टीवी में ऐड आते हैं उनके अनुसार वो 40 किलोमीटर के आसपास तक भागती है। अब अगर तुम उस गाड़ी को खरीद कर लेकर आए, ठीक है, उसको चलवा रहे हो कि चलो अब चलते हैं अपन कहाँ पे, एकदम टूटी फूटी जगह पर, उबड़ खाबड़ रोड पर, है ना, और सब कुछ उस गाड़ी की हालत भी खस्ता है, कोई सर्विसिंग वर्विसिंग नहीं है। तो वो जो गाड़ी है जिस पे आप एक्सपेक्ट कर रहे थे कि 1 लीटर पे वो आपकी ठीक है, आ, क्या कहते हैं, चालीस किलोमीटर चलनी चाहिए, है ना, वो बेचारी क्या चालीस किलोमीटर चलेगी? ऑब्वियसली नहीं चलेगी, है ना, वो बिल्कुल नहीं चलेगी। कैसे चल पाएगी बताओ, चल ही नहीं पाएगी वो तो। क्यों? क्योंकि उसको चलने के लिए जो फेवरेबल कंडीशंस थी वो नहीं मिल पा रही है, उसका आउटपुट नहीं आ रहा है, उसका आउटपुट जितना आना चाहिए हंड्रेड परसेंट आना चाहिए, हंड्रेड परसेंट नहीं आया, है ना, वो हंड्रेड परसेंट नहीं आया। तो अब ऐसे में क्या होगा, अब ऐसे में क्या होगा, वो गाड़ी आपकी कितना परसेंट आउटपुट देगी, साठ परसेंट जितना देना चाहिए था उसका सिक्सटी परसेंट, जितना देना चाहिए था उसका forty percent, thirty eight percent ऐसा आउटपुट वो देगी, बराबर। समझ में आ रही बात? तो बस कई बार रिएक्शन में हम एक्सपेक्ट करते हैं कि रिएक्शन का जो रिएक्टेंट है वो कंप्लीटली ख़त्म हो जाए। अब ये तो तुम मान के चलो कि रिएक्टेंट को हम कंप्लीटली ख़त्म नहीं कर सकते, क्योंकि अगर रिएक्टेंट कंप्लीटली ख़त्म हो गया तो फिर तो वो रिएक्शन आप लोगों की केमिकल इक्विलिब्रियम ही नहीं रहेगी। अब अगर किसी को मेरी ये भाषा समझ में नहीं आई तो उसको फर्स्ट वीडियो देखने की नीड है। केमिकल इक्विलिब्रियम का पहला क्राइटेरिया ही यही है कि आपकी जो रिएक्शन है उसका रिएक्टेंट ख़त्म नहीं होना चाहिए, क्योंकि अगर रिएक्टेंट ख़त्म हो गया तो फिर रिएक्शन तो सिर्फ फॉरवर्ड डायरेक्शन में चली गई, बैकवर्ड में तो कुछ बचा ही नहीं, वो पीछे आ ही नहीं पाएगी। तो कभी भी आपका रिएक्टेंट संपूर्णतः समाप्त नहीं होना चाहिए, ठीक है, संपूर्णतः समाप्त नहीं होना चाहिए, यानी कि कभी भी आपका रिएक्टेंट हंड्रेड परसेंट डिसोशिएट नहीं होना चाहिए, ठीक है, क्योंकि अगर हंड्रेड परसेंट डिसोशिएट हो गया तो फिर रिएक्शन हमारी केमिकल इक्विलिब्रियम वाली रिएक्शन नहीं रहेगी, ठीक है। अच्छा, और तुम अगर ये बोलोगे कि रिएक्शन ज़ीरो परसेंट मतलब डिसोशिएट ही ना हो, तो अगर आपका रिएक्टेंट डिसोशिएट ही नहीं होगा तो तुम मुझको ये बात बताओ कि वो प्रोडक्ट कैसे बनाएगा, और अगर प्रोडक्ट नहीं बनेगा तो फिर रिएक्शन में केमिकल इक्विलिब्रियम का तो यार सवाल ही आ, मतलब पैदा नहीं होता है ना। केमिकल इक्विलिब्रियम पैदा करने के लिए आपके पास रिएक्टेंट का टूटना भी तो ज़रूरी है। इसका मतलब आप ये समझ जाओ कि आपका जो ये अल्फ़ा की वैल्यू है, ये अल्फ़ा की वैल्यू ज़ीरो से लेकर आपके हंड्रेड परसेंट के बीच में ये क्या करती रहती है, झूलती रहती है। जस्ट लाइक your probability, जैसे किसी भी चीज़ के होने या नहीं होने की जो प्रोबेबिलिटी होती है वो कैसी होती है, ज़ीरो टू हंड्रेड परसेंट के बीच का कोई फिगर होता है। लेकिन यहाँ पे सिमिलरली Degree of Dissociation भी आपका क्या है, ज़ीरो से लेके हंड्रेड परसेंट के बीच का कोई नंबर होगा। ज़ीरो को और हंड्रेड को हम इंक्लूड नहीं कर सकते केमिकल इक्विलिब्रियम के केस में, क्योंकि अगर डीओडी हंड्रेड परसेंट रहा तो पूरा का पूरा रिएक्टेंट प्रोडक्ट में कन्वर्ट हो गया, और अगर पूरा का पूरा डीओडी आपने जीरो परसेंट मान लिया तो रिएक्टेंट तो प्रोडक्ट में कन्वर्ट ही नहीं हो रहा है, रिएक्शन तो फॉरवर्ड जा ही नहीं रही है, रिएक्शन तो बैकवर्ड में अटकी हुई है। समझ गए? बस यही वाली चीज़ है और कुछ भी नहीं, बाकी तो सब कुछ नॉर्मल बातचीत थी। अब आते हैं हम इसके न्यूमेरिकल्स पे। अब इसके न्यूमेरिकल्स करने से पहले सबसे पहले अभी आप लोगों को केपी और केसी लिखने की जो आदत थी, वो आदत कैसी थी? सिंपल तरीके से आप अपनी रिएक्शन लेते थे, रिएक्शन को मानते थे कि इनिशियल मोल्स इतने, प्रोडक्ट के इनिशियल मोल ज़ीरो ज़ीरो, या फिर अगर दिए हैं तो अच्छी बात, इनमें से एक्स गया, डिवाइड बाय वॉल्यूम, उठा के फटफट के सी के पी के एन जो पूछा है निकाल के दे दिया। लेकिन अगर क्वेश्चन में डीओडी का कंसेप्ट आ गया, अगर क्वेश्चन वाले ने तुमको ये बोल दिया कि देखिए सर इस क्वेश्चन का डीओडी तीस परसेंट है, तो तीस परसेंट का आप क्या करेंगे? अगर इस क्वेश्चन का डीओडी पाँच परसेंट है तो उस पाँच परसेंट के साथ मुझे अब क्वेश्चन कैसे सॉल्व करना है, वो हमारा आज का परम मुद्दा है। बस बात खत्म हो गई, ठीक है। चलो तो शुरू करते हैं। सिंपल सिंपल इलस्ट्रेशन से उस चीज़ को लेते हैं, समझते हैं किस तरीके से आगे जाना है। जैसे कि आप लोगों के पास मान लेते हैं एक सबसे सिंपल एग्जांपल लेते हैं पी सी एल फाइव का, उसके बाद जिनमें स्टोक्योमेट्री इन्वॉल्व होती है वो वाले एग्जांपल भी हम लेंगे ताकि दिमाग में घुसे कि कैसे काम करना है। पी सी एल थ्री ये भी गैस है, प्लस सी एल टू ये भी गैस है। मैं अब मैंने तुमसे कहा जो इस क्वेश्चन का जो डीओडी यहाँ पे आप लोगों का अल्फा है, DOD equal to alpha, degree of dissociation equal to alpha. मतलब मैंने तुमको ये नहीं कहा कि तीस परसेंट, चालीस परसेंट, पचास परसेंट, साठ परसेंट, अल्फा है। आप अल्फा के टर्म्स में आंसर्स निकालिए, बात खत्म करो। तो अब इस क्वेश्चन को आप अटेम्प्ट कैसे करोगे? आप अपनी मर्जी से जो वेरिएबल में आप कंफर्टेबल हो यार, उस वेरिएबल को अपना इनिशियल मोल मान लो। अगर क्वेश्चन में पी सी एल फाइव के इनिशियल मोल्स दिए होते तो हम खुशी-खुशी उस इनिशियल मोल्स को ले लेते, बट क्योंकि मैंने क्वेश्चन में कोई इन्फॉर्मेशन नहीं दी है तो आप ये मान कर चलिए अपनी मर्जी से जो वेरिएबल आपको अच्छा लगता है वो उसका इनिशियल मोल है। मैं तो ए फॉर एप्पल मान के चलती हूँ, ठीक है। अच्छा, तो अब देखो क्या आ जाएगा पी सी एल फाइव में। मैंने पी सी एल फाइव के इनिशियल मोल्स ए मान लिए और ऑब्वियस है कि पी सी एल थ्री और सी एल टू इन दोनों के जो मोल्स होंगे वो जीरो और जीरो होंगे, इतना मानते हो? ओके। अब इतना तुम्हें तो पता है कि जो हमने इनिशियल मोल्स माने हैं ये टी इक्वल टू जीरो पर है। अब जब रिएक्शन इक्विलिब्रियम पे पहुँच जाती है टी इक्वल टू इक्विलिब्रियम पर, तो ए में से कुछ माइनस करना पड़ता है, ये तो आप जानते हो ना। अच्छा, तो ऐसे में क्या हो जाएगा, ये ए माइनस एक्स यहाँ पे आ जाएगा। अच्छा, अब यहाँ पे एक्स आएगा और यहाँ पे एक्स आएगा। अब ऐसा तो तुम में से कोई इंसान नहीं है ना जिसको यही समझ में नहीं आ रहा है कि मैं ए माइनस एक्स और ये एक्स और एक्स कहाँ से कैसे लिख रही हूँ। I don't think कि तुम में से कोई ऐसा एग्जिस्ट करता है। अगर करता है यार तो पीछे के लेक्चर्स जाके देखो, उसका मैं कुछ नहीं कर सकती, आपको पीछे के लेक्चर्स देखने की नीड है।
अच्छा आगे बढ़ते हैं, चलिए। अब उसके बाद क्या होगा, ये चीज़ हो गई। अब लेकिन क्वेश्चन में तो डीओडी आ गया। अब इस डीओडी नामक बला को मैं कैसे हटाऊं? तो देखो डीओडी है क्या, डीओडी है क्या, नंबर ऑफ मोल्स डिसोशिएटेड, अच्छा अपॉन इनिशियल मोल्स टेकन। तो नंबर ऑफ मोल्स डिसोशिएटेड को तो हमने एक्स मान लिया है और इनिशियल मोल्स मैंने ए ले लिए हैं, मैं तो हमेशा यही लेती हूँ। सो यहाँ से मेरे पास जो एक्स है उस एक्स की वैल्यू आएगी A times of alpha. X की वैल्यू कितनी आएगी, ए टाइम्स ऑफ अल्फा। यानी कि इसी जगह पर at T equal to equilibrium पर क्या मैं ये चीज को ए माइनस ए अल्फा नहीं लिख सकती? इस एक्स को मैं क्या ए माइनस ए अल्फा नहीं लिख सकती, और इसको मैं क्या A minus, sorry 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 I am really sorry, यहाँ पे इस एक्स की जगह मैं ए अल्फा और यहाँ पे इस एक्स की जगह ए अल्फा नहीं लिख सकते हम? लिख लो, खत्म हो गई कहानी। यानी कि हमने क्या किया, हमने कुछ नहीं किया, हमने पूरी रिएक्शन को बस क्या कर दिया, जो एक्स के टर्म्स में थी उसको किस में कन्वर्ट कर दिया, अल्फा के टर्म्स में। तुम्हें भी लग रहा होगा यार ये क्या बचकानी चीज चल रही है, इसमें तो हम भी कन्वर्ट कर लेते हैं। एग्जैक्टली कुछ भी इसमें खास नहीं है, ठीक है। चलो अब हो गया इतना काम डन। अब तुम्हारी मर्जी, तुम इसका केपी निकालो, तुम इसका केसी निकालो, तुम इसका केएन निकालो, जो निकालना है निकालो, तुम्हारी मर्जी। केसी केएन कैसे निकालते हैं ये लास्ट वीडियोस में अच्छे से ठूस ठूस के बताया गया है। तो let's imagine मेरा मूड कर रहा है अभी केसी निकालने का, तो अब मैं केसी कैसे निकालूंगी, the best concern, सबसे इजी चीज, तो आप डिवाइड बाय वॉल्यूम कर दो। जब आप किसी भी मोल्स को डिवाइड बाय वॉल्यूम कर देते हो तो ऐसे में वो चीज़ कंसंट्रेशन बन जाती है। तो अभी वॉल्यूम तो मुझे क्वेश्चन में दिया नहीं है, तो मैंने मेरे वॉल्यूम को वी माना और उसको वॉल्यूम से डिवाइड कर दिया। अब मुझे इस क्वेश्चन का केसी निकालना है, तो केसी निकालने के लिए सबसे पहले आपको उस इक्वेशन का एक्सप्रेशन लिखना पड़ेगा। क्या लिखना पड़ेगा आपको उस इक्वेशन का एक्सप्रेशन। अब आप उस इक्वेशन का एक्सप्रेशन कैसे लिखते हैं वो भी सीखे हमने, बताओ आपने सीखा ना लॉ ऑफ मास एक्शन, क्या हो जाएगा यहाँ पे कंसंट्रेशन, किसकी कंसंट्रेशन आ जाएगी यहाँ पे आपके पी सी एल थ्री, क्योंकि स्टोक्योमेट्री में वन है तो पावर भी वन, जो पावर वन लिखने की ज़रूरत नहीं होती है, मैंने लिख दिया है। अच्छा डिवाइड में ये, अब एक एक करके बस यहाँ पे वैल्यूज पुट कर दो जो आपने ऊपर निकाली है। पी सी एल थ्री की कंसंट्रेशन कितनी, ए अल्फा अपॉन में वी, यहाँ पे ए अल्फा अपॉन में वी। अच्छा यहाँ पे डिवाइड में कितना आ जाएगा, A minus A alpha upon में वी। जितना काट पीट कर सकते हो उतनी काट पीट मचा लो यहाँ पर। तो ये चीज़ कितनी हो गई, ए स्क्वायर अल्फा स्क्वायर, ठीक है, अपॉन में we square, और डिनोमिनेटर में अगर मैं ए कॉमन निकाल दूँ तो ये one minus alpha divide by V.
अब जो जो कटने के बाद जो जो चीज़ें बचती हैं वो आप लिख देते हैं। यहाँ पे आ जाएगा ए अल्फ़ा स्क्वायर, ठीक है, अपॉन में वी, और यहाँ पे आ जाना है आपका वन माइनस अल्फ़ा। कहीं पे भी अगर छोटी मोटी कैलकुलेशन की एरर हो जाए ना तो उसको संभाल लेना इतना, क्योंकि हो जाता है यार कभी कभी, ठीक है। ये पता नहीं क्या फिगर बन गया, ठीक है, तो इसको ठीक कर लेते हैं, ये हो गया, बस डन। ये हमने निकाल लिया केसी। तो केसी हमने अभी निकाला, क्या हमको केसी निकालना पहले नहीं आता था? क्या आता था, बट हमने अभी क्या कर दिया, केसी को किसके टर्म्स में निकाल दिया, अल्फा के टर्म्स में निकाल दिया। तो क्या क्या आप निकाल पाओगे? बहुत ही ईजिली निकाल पाओगे, उसमें कुछ भी ऐसा नहीं है नहीं निकालने लायक, ठीक है। एक और एग्जाम्पल लेते हैं, जैसे कि मान लेते हैं क्वेश्चन ये दिया है आपको, दिया हुआ है N two O four equilibrium में है किसके साथ, two times of N O two के साथ, दोनों गैस हैं। अगर मैं कहीं गैस लिखना भूल जाऊं तो वहाँ पे आप गैस लिख लीजिएगा, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं अभी, और क्या कह रही थी मैं, हाँ क्वेश्चन को अटेम्प्ट करो, वही डीओडी आपका अल्फा दिया है, कैसे करोगे इसको अटेम्प्ट? एन टू ओ फोर के जो मोल्स लेने ले लो, मैं तो हमेशा फिक्स रखती हूँ ए फॉर एप्पल, उसमें ज़्यादा कंफ्यूजन क्रिएट नहीं करना है मुझे खुद की लाइफ में। ए तो at T equal to zero पे बात चल रही है ये, ठीक है, तो उस वक्त आपका एन ओ टू ज़ीरो है, अनलेस एंड अनटिल प्रोडक्ट्स का कुछ दिया ना हो वैल्यू, आप उसको ज़ीरो ही मानकर चलेंगे, ठीक है, ओके। अब उसके बाद हम लोग पहुंच गए एट क्या कहते हैं इक्विलिब्रियम पे, टी इक्वल टू इक्विलिब्रियम पे। तो इक्विलिब्रियम पे आज जब चले गए तो इसमें से कुछ माइनस हो गया और यहाँ पे टू टाइम्स ऑफ एक्स आ गया। अच्छा, अब मुझे इसी चीज़ को अल्फ़ा के टर्म्स में कन्वर्ट करना है, तो मैं इसको अल्फ़ा के टर्म्स में कैसे कन्वर्ट करूँगी? ये हो जाएगा ए माइनस ए अल्फ़ा और ये हो जाएगा two times of A alpha. समझ में आ रही है बात? ओके। अब इसका मुझे क्या निकालना है, लेट्स से इमेजिन मुझे इस क्वेश्चन में इसका के एन निकालना है। के एन जानते हो ना किसको कहते हैं हम लोग? के एन मतलब मोल्स के टर्म्स में। के एन मतलब किसके टर्म्स में? मोल्स के टर्म्स में। के एन मतलब किसके टर्म्स में? मोल्स के टर्म्स में, है ना। चलो निकालो उसको। तो अब ये चीज़ कैसी हो जानी है, के एन निकाल रहे हैं, इसके लिए सबसे पहले हम इक्विलिब्रियम एक्सप्रेशन लिख लेते हैं। क्या होगा आपका इक्विलिब्रियम एक्सप्रेशन बताओ? यहाँ पे मोल्स आपके एन ओ टू के, ठीक है, उसका स्क्वायर डिवाइड में किसके मोल्स, एन टू ओ फोर के, ये इस प्रकार से, ठीक है। अच्छा, अब यहाँ पे एन ओ टू के मोल्स कितने हैं हमारे पास, टू ए अल्फा इक्विलिब्रियम पे, और उसका स्क्वायर तो कितना हो जाएगा फोर, ठीक है, मैं डायरेक्ट कर रही हूँ, टू का square four, A square alpha square upon में ए को अगर मैं कॉमन निकाल लूँ तो ये आ जाएगा आपका वन माइनस अल्फा। खत्म हो गई कहानी। तुम अगर उसको ए और ए ऊपर का काट दो तो यहाँ से आपके पास जो के एन आएगा वो आएगा फोर ए अल्फ़ा अपॉन में वन माइनस अल्फ़ा। अब अगर पेपर में तुम्हें अल्फ़ा दिया है थर्टी परसेंट तो अल्फ़ा कितना रहा होगा आपका थर्टी परसेंट यानी कि थर्टी बाई हंड्रेड, ठीक है, बस खत्म। बस वैल्यूज पुट कर दो, ए इनिशियल मोल्स दिए हैं, ए की वैल्यू पुट कर दो, आंसर आपका रेडी है। तो इस तरीके से इजी इजी तरीके से हम लोग कैसा है बहुत ही आसानी से आंसर निकाल सकते हैं। फिलहाल मैं तो तुमको अभी सिर्फ एक्सप्रेशन लिखना सिखा रही हूँ ताकि तुम्हारे जो बेबी स्टेप्स हैं वो एक्सप्रेशन लिखना सीख लें, और उसके बाद फिर तुम लोगों को उसके ऊपर जो क्वेश्चन होते हैं वो भी करवा दिए जाएंगे, बट पहले एक्सप्रेशन लिखना सीख लो, ठीक है। एक्सप्रेशन अगर लिखना सीख जाओगे तो वो ज़्यादा अच्छी बात होगी। चलो अब आगे बढ़ते हैं, एक और रिएक्शन के साथ काम करते हैं हम लोग। पहले मान लेते हैं आपको कोई एक रिएक्शन दी हुई है रैंडम, फॉर एग्जांपल मैंने ये रिएक्शन ले ली two times of H I, ये डिसोशिएट हो रहा है आपके H two plus I two में, सभी गैशियस हैं, इसके साथ काम करो। देखो इसमें हर इंसान के काम करने का तरीका अलग होता है। मेरा इसमें बेस्ट मेरा ऐसा मानना होता है कि अपनी सिंप्लिसिटी के साथ काम करो। अब सिंप्लिसिटी मेरी ये होती है कि जहां तुमको रिएक्टेंट में एच आई के आगे कोई नंबर वन के अलावा कुछ और दिख गया, दुम दबा के भाग जाओ तुरंत, क्योंकि आपको अभी भले ना लगे बट ये सबसे बड़ा मेजर पॉइंट होता है जहाँ पे लोगों से गलती होती है। मेरे से भी कई बार हुई है, कई बार मतलब कई बार, जब ये स्पेशली रिएक्टेंट की तरफ आपकी जब ये स्टोक्योमेट्री कुछ होती है ना, यहाँ पे इनिशियल मोल्स कितने लें, उसके साथ फिर कैसे काम करें, इसमें सबसे ज़्यादा घपला यहीं पे होता है, सबसे बड़ा घपला। तो बेस्ट है आप इक्वेशन को स्टोक्योमेट्री वन बना लो उसकी, ठीक है। अच्छा, अब किसी का डाउट होगा अगर दो दो रहे तो हम क्या करेंगे, दो दो रिएक्टेंट रहे, वो बात का बाद है, अभी फिलहाल के लिए तो सीखो मैं क्या बोल रही हूँ। आप उसकी स्टोक्योमेट्री वन बना लो। कैसे बनाते हो वन, टेंथ में किया है काम, डिवाइड बाई टू, तो ये चीज़ कैसी हो जाएगी, एच आई के सामने तो वन आ जाएगा क्योंकि हमने टू से डिवाइड किया, और बाकी सभी के सामने कैसा आ जाएगा, one by two, one by two आ जाएगा। अब करो काम, अब एकदम बिंदास करो। कैसे, at T equal to zero, T equal to zero पे एच आई के मोल्स ले लो ए, इन दोनों के मोल्स ले लो जीरो जीरो। आप पहुंच गए टी इक्वल टू इक्विलिब्रियम पे, तो यहाँ से ले लो ए माइनस एक्स, यहाँ पे कितना हो जाएगा एक्स अपॉन टू, क्योंकि स्टोक्योमेट्री है ना, यहाँ से कितना हो जाएगा एक्स अपॉन टू। उसके बाद अब आप क्या पे आ गए, आप उस पूरी इक्वेशन को अल्फा के टर्म्स में कन्वर्ट करना चाहते हो, तो एक्स के बदले क्या आ जाएगा ए माइनस ए अल्फा, यहाँ पे आ जाएगा ए अल्फा बाई टू, यहाँ पे आ जाना है ए अल्फा बाई टू। अब मान लेते हैं किसी को इसका के पी लिखना है, पहले वाले में मैंने के सी लिख कर दिखाया, दूसरे में मैंने के एन लिख के दिखाया, अब इसमें चलो के सी लिख लेते हैं, सॉरी के पी लिख लेते हैं। तो के पी के लिए सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ जो होती है वो होते हैं टोटल मोल्स आपके निकल के होना चाहिए इक्विलिब्रियम पर। तो टोटल मोल्स इक्विलिब्रियम पे आप पहले तो कैलकुलेट करिए, A minus A alpha plus आपका A alpha by two plus A alpha by two. तो इसकी अगर मैं कैलकुलेशंस करूँ तो टोटल मोल्स आपके पास ए ही बचते हैं। तुम लगे तो टुकुर टुकुर कैलकुलेशंस कर लेना, मैंने कर ली ये वाली चीज़। अच्छा, अब ये टोटल मोल्स आ गए। अब उसके बाद आपको तुरंत क्या निकाल लेना चाहिए, मोल फ्रैक्शन निकाल लेना चाहिए। तो यहाँ से इसका मोल फ्रैक्शन कितना आएगा, ए माइनस ए कॉमन ले लो, वन माइनस अल्फा अपॉन में ए, यहाँ पे A alpha by two divide में ए। मैं जानती हूँ ए ए कैंसिल होगा, मुझे कंफ्यूजन क्रिएट नहीं होगी, कुछ महीने बाद तुम्हें होगी, इसीलिए मैं पूरी स्टेप्स वहाँ पे शो कर रही हूँ। अब मुझे यहाँ पे मैं अज्यूम कर लेती हूँ कि इस क्वेश्चन का जो टोटल प्रेशर है वो टोटल प्रेशर हम लोगों ने कितना मान के रखा है आपका बी पी नॉट, ठीक है। अब इसका के पी लिखो, के पी क्या होगा, एच टू का जो भी प्रेशर है वो आप ले लो, अच्छा हाँ उसका वो प्रेशर ले लो, तो कितना आ जाएगा एच टू का, ये ए और ए गया, यानी कि अल्फा बाई टू उसका जो भी मोल फ्रैक्शन है, ठीक है, जो भी उसका मोल फ्रैक्शन है मल्टीप्लाई बाय उसका प्रेशर पी नॉट बराबर है। अच्छा, इन टू में आई टू का, तो आई टू में भी ये ए और ए गया, यानी कि अल्फा बाई टू यहाँ पे क्या आ जाएगा पी नॉट, अपॉन में यहाँ पे नीचे में क्या आ जाएगा आपका ये ये गया। अब देखना है एच आई है और एच आई की स्टोक्योमेट्री टू थी, तो वन माइनस अल्फा और ये इसके साथ जो भी पी नॉट है और ये उसका स्क्वायर। तो अब ये चीज़ कैसी हो जानी है, ये हो जाएगी अल्फा स्क्वायर बाय फोर, यहाँ पे आ जाएगा ये पी नॉट स्क्वायर अपॉन में पी नॉट स्क्वायर एक नीचे भी क्रिएट होगा, तो पी नॉट स्क्वायर और पी नॉट स्क्वायर गया तो इसको मैं हटा ही देती हूँ और नीचे में बचेगा वन माइनस अल्फा का होल स्क्वायर। ये ख़त्म, ये हो गया हमारा के पी। तो हम लोगों ने रिएक्शन में क्या कर लिया, आप लोगों का के पी, के सी, के एन मैंने तीनों निकाल के दिखा दिया। उसमें ऐसी कोई भी चीज़ नहीं है जो तुमको अब नहीं पता है, तुम्हें पूरा पता है कि किस तरीके से उसके साथ अब आपको डील करनी है। तो how will you convert your equation, ठीक है, फ्रॉम एक्स टू आपका अल्फा is now clear. अब अगर किसी क्वेश्चन में डीओडी का जिक्र भी नहीं है, जैसे अभी तक आपने प्रीवियसली क्वेश्चन सॉल्व करते आए, बताओ वहाँ पे कहीं पे भी आ, क्या कहते हैं, बताओ डीओडी का जिक्र था क्या, नहीं था। तो अगर डीओडी का कोई जिक्र नहीं दिया जा रहा है क्वेश्चन में तो आप ये मानकर चलिए कि वहाँ पे अल्फा जैसा कोई कंसेप्ट नहीं लगाना है, सीधा सीधा एक्स माइनस करना है, unless and until DOD is written in your question. ठीक है, चलो एक क्वेश्चन कर लेते हैं।
आपको एक रिएक्शन दिए हुए पी, मैं अगर कहीं बीच में इक्विलिब्रियम का साइन नहीं बनाऊँ ना तो उसको आप कंसिडर कर लेना अपने अंदर ही अंदर कि वहाँ पे ज़रूर इक्विलिब्रियम मेंटेन्ड है। मैं उसको हो सकता है मे बी लिखना उसको भूल जाऊँ। चलिए एक मिनट, हाँ इसका थोड़ा सा बैटरी डाउन हो गया, रुक जाते हैं। चलो हो गया होगा अब तक। अभी आप लोगों के पास जैसे एक रिएक्शन दी हुई है पी, ये इक्विलिब्रियम का साइन आ गया यहाँ पे, ये क्यू प्लस आर। अब तुम्हारे पास मान लेके चलते हैं पी के इनिशियल मोल्स, ठीक है, I am talking about अभी now question, मैं अभी कोई सोल्यूशन नहीं कर रही हूँ, मैं हमेशा येलो से सोल्यूशन करूँगी, याद रखना, कम से कम आज की क्लास के लिए। तो इनिशियली मैंने पी के दो मोल्स ले लिए, ठीक है, और उसके बाद initially P two moles of P, रुको लिखना पड़ जाएगा यार statement, two moles of P, और उसके बाद हम लिख लेते हैं अप टू इक्विलिब्रियम, ठीक है, जैसे जैसे आपका इक्विलिब्रियम पे आप पहुँचे तो 0.5 mole of P was dissociated, ये आप लोगों को स्टेटमेंट दिया हुआ है। अब अपन स्टेटमेंट प्रॉब्लम में आ जाते हैं, ठीक है, ताकि तुम कंफर्टेबल रह सको कि किस तरीके से काम करना है। और आपको यहाँ पे कैलकुलेट करना है परसेंटेज ऑफ अल्फा, ठीक है, डीओडी मतलब कैलकुलेट करनी है। अब कैसे करेंगे, देखो इंग्लिश भाषा द मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग. जैसे I think मैंने कल की क्लास या परसों की क्लास, पता नहीं कब की क्लास में ये चीज़ कही भी थी तुमको। जैसे अगर मैं ये कहती हूँ कि अभी नटराज पेंसिल जो मैं खरीदती थी वो तीन रुपए की है, पता नहीं किस ज़माने में थी, अब तो महँगी हो गई होगी, बट तीन रुपए की है। और मैं एक इंग्लिश में वाक्य कहती हूँ, the cost of Nataraj pencil decreases by one. इसका मतलब क्या है? इसका मतलब ये है कि जितना भी उसका कॉस्ट प्राइस था उसमें से एक रुपये वो सस्ती हो गई, यानी कि अब उसका कीमत कितनी है, दो रुपये, सिंपल। लेकिन अगर मैंने ये भाषा का प्रयोग किया, the cost of Nataraj pencil decreases to one, ध्यान से सुनना, decreases by one, decreases to one, both have large difference. इसका ये मतलब है कि अब उसकी कीमत एक हो चुकी है और डिक्रीमेंट कितने का आया, दो का आया। तो आपको इसी तरीके से क्वेश्चन की लैंग्वेज में समझना है कि वो डिक्रीजेस बाय या डिसोशिएटेड बाय बोल रहा है कि डिसोशिएशन टू बोल रहा है, क्योंकि इन दोनों में एक ह्यूज डिफरेंस होता है कि ह्यूज डिफरेंस आपको समझना है। चलो, तो अभी जैसे यहाँ पे क्या बोल रहा है कि स्टार्टिंग में जब रिएक्शन शुरू हुई तो पी के आपके पास दो मोल्स थे, इक्विलिब्रियम आते आते पी के अंदर में से 0.5 मोल्स वॉज डिसोशिएटेड, ठीक है, मतलब उसके अंदर से 0.5 मोल्स चले गए। तो ये क्या हुआ आपका, समझते हैं इस सिचुएशन को। जैसे ये पी है, पहले तो रिएक्शन लिख लेते हैं, यहाँ पे क्यू, यहाँ पे प्लस में आर। अभी आप मान लेते हैं टी इक्वल टू ज़ीरो की बात करते हैं। हमेशा मैं इनिशियल मोल्स ए लेती थी, इस क्वेश्चन में इनिशियल मोल दिए हुए हैं तो काय को जगजग करना, सीधा सीधा ले लो इनिशियल मोल्स टू। क्यू और आर के बारे में कोई कमेंट नहीं है तो टी इक्वल टू ज़ीरो पे तो यार ये लोग ज़ीरो होंगे। और उसके बाद अब इक्विलिब्रियम आ गया, ठीक है, एट इक्विलिब्रियम। अब जब इक्विलिब्रियम पे हम पहुंचे तो हम ये देख रहे हैं कि आपने जितना भी पी लिया था उसमें से 0.5 मोल ही आपके पी का क्या हुआ है, डिसोशिएट हुआ है। सिर्फ कितना डिसोशिएट हुआ है, ठीक है, आपका मात्र 0.5 मोल ही डिसोशिएट हुआ है। तो यानी कि इनडायरेक्टली ये आपके क्वेश्चन का क्या है, एक्स है। ये इनडायरेक्टली आपके क्वेश्चन का क्या है, एक्स है, बराबर है। ये आपके क्वेश्चन का क्या है, एक्स है। तो इसमें क्या मैं ऐसा लिख सकती हूँ, इसको टू माइनस एक्स की जगह two minus zero point five बराबर, क्या मैं इसको इस तरीके से लिख सकती हूँ? बिल्कुल। अच्छा, अब जितना टूटता है उतना ही स्टोक्योमेट्री के हिसाब से आप लोगों के प्रोडक्ट में बनता है। तो यहाँ कितना बनेगा, 0.5 बनेगा, यहाँ कितना बनेगा, 0.5 बनेगा। लेकिन ये जो मेरी इक्वेशन है, ये जो मेरी इक्वेशन है, ये तो x के टर्म्स में आ रही है, ये तो x है, ये तो हमारा x है। देखिए मुझे तो इक्वेशन अल्फा के टर्म्स में कन्वर्ट करनी थी, मेरे को तो इक्वेशन अल्फा के टर्म्स में कन्वर्ट करनी थी। तो क्या तुम्हें इक्वेशन को अल्फा के टर्म्स में कन्वर्ट करना आता है? तो बिल्कुल आता है। कैसे करोगे इसके कन्वर्ट? देखो आप x की जगह लिखते हो ए अल्फा, तो ये x ए अल्फा, तो ए अल्फा हमको नहीं पता, तो ये हो गया टू माइनस टू अल्फा। ये कितना हो गया, x की जगह क्या लिखोगे, ए अल्फा, तो आपका ए तो आपको पता है, अल्फा आपको नहीं पता, ये समझ रहे हो, ये मैंने लिख दी। अब इस क्वेश्चन में मुझे पूछ रहा है परसेंटेज ऑफ अल्फा, ये आप मुझको बताओ। अब मैं इस सीन तक पहुंच गई, इस सीन के बाद जाके मेरी गाड़ी अटक गई। अब मुझको समझ में नहीं आ रहा है कि अब मैं इसको क्या करूं, नहीं आ रहा मुझे अब ये समझ में कि ये क्या है। अब यहाँ पे लोगों को अटक जाता है, इक्वेशन वगैरह बना लेते हैं वो अटक जाते हैं, उस पर कुछ भी अटकने लायक नहीं है। देखो x equals to A alpha, simple सा है। ए आपको कितना दिया हुआ है, ए आपको दिया हुआ है टू, अल्फा आपको कितना दिया है जीरो पॉइंट, सॉरी अल्फा तो दिया नहीं है, एक्स आपको दिया हुआ है ये जीरो पॉइंट फाइव, खत्म। कैलकुलेशंस कर लो, आंसर तुम्हारे हाथ में, अल्फा की वैल्यू यहाँ से आ जाएगी पाँच बाय दस और वहाँ पे टू, तो पाँच बाय बीस और पाँच बाय बीस कर लो, उसको जितना भी आता है तो अल्फा आ जाएगा और अल्फा को परसेंटेज में कन्वर्ट कर लेना। तो तुम ये सोचोगे इस इक्वेशन को लिखने का क्या महत्व है, ये इसीलिए महत्व है कि आगे अगर आपको कुछ ऐसे क्वेश्चन डील करने पड़ गए जहाँ पे ये इक्वेशन लिखनी पड़ती है तो आपको एटलीस्ट इक्वेशन लिखते आनी चाहिए। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन में आ जाते हैं हम लोग, एक मिनट। हाँ।
पीला बल्ब किसने लगाया?
हाँ हाँ
पीला नहीं वाला थोड़ा येलो वाला
अभी के लिए लगा चल।
नहीं
मैं वही मम्मी को बोल रही थी यार
पीला बल्ब
ज़्यादा होता है ना
नहीं आइटम
अरे मेरा वड़ा पाव नहीं
वड़ा पाव यार
अच्छा और नया वाला भी है।
नया ही है वो।
अरे जल्दी।
पूरा नहीं
और वो पुराने वाला
छोड़ दिया उसको। निकाला अगर मुझे चांस है तो
तो ये बिना ब्रेड का निकल गया।
वो रिलीज़ है ना साढ़े चार सौ की प्लेट में ढाई प्लेट खाते
हाँ।
नहीं
अरे नहीं
तो करते पापा
हाँ।
चलो वापस से बैक, उसमें अभी क्वेश्चन देख लेते हैं क्या है हम लोगों के पास नेक्स्ट क्वेश्चन। दो मिनट, कहाँ चला गया मेरा क्वेश्चन। हम्म, अब जैसे मान लेते हैं आप लोगों को एक रिएक्शन दी हुई है सिंपल सी, पी सी एल फाइव, ये आपका गैस में है, इक्विलिब्रियम मेंटेन्ड है, पी सी एल थ्री ये भी गैशियस और सी एल टू तो ऑब्वियस है। दो मिनट। हम्म, अब इसमें तुमसे बोला गया है इक्विलिब्रियम की कंडीशंस, ठीक है। क्वेश्चन को ध्यान से पढ़ना, आपको मैं इक्विलिब्रियम की कंडीशंस दे रही हूँ। हमेशा क्वेश्चन में हमारी हैबिट होती है ऐसे, आ, क्या कहते हैं, लोमड़ी के समान देखने की कि अच्छा ये तो इनिशियल दिया होगा, ये तो इनिशियल दिया होगा, बट वो इनिशियल नहीं होता है, वो आप लोगों का क्या होता है, आ, कई बार इक्विलिब्रियम का होता है, बट वहाँ लिख के आएगा। आपको हमेशा ऐसा कुछ इमेजिन विमेजिन नहीं करना पड़ेगा, वो लिख कर आएगा। तो इसीलिए थोड़ा अपनी आँखों से और दिमाग दोनों का इस्तेमाल करना, ठीक है। तो अब यहाँ पे एट इक्विलिब्रियम कंडीशन आपको दिया है मोल फ्रैक्शन। क्या है ये मोल फ्रैक्शन? हमारी आदत कैसी रही है अभी तक कि हम लोग क्या करते हैं, हम लोग मोल्स देखते हैं। इस बार आपको दिया है मोल फ्रैक्शन, बस अब आपको ये मोल फ्रैक्शन के कहाँ, कहाँ सहारे अपनी सीढ़ी धाएं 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 ऊपर चढ़नी है। तो पी सी एल फाइव का जो मोल फ्रैक्शन आपको दिया है that is zero point four, ठीक है। जो सी एल टू है इसका मोल फ्रैक्शन आपको दिया है ज़ीरो पॉइंट थ्री और इसका आपको फाइंड करना है। खत्म। कितना सिंपल सा है, एकदम प्यारा सा सवाल। तो अब इसमें कई लोगों को झटके लग गए होंगे कि नहीं यार मोल फ्रैक्शन कैसे दे सकता है वो, क्यों नहीं दे सकता, क्या हमने केसी निकालना नहीं सीखा क्या? बताओ, हमने सीखा है ना, केसी वगैरह भी तो हम लोगों को आता है काम करना, तो हम बिल्कुल कर सकते हैं। केसी आता है, केपी आता है, के एक्स आता है, तो बिल्कुल कर सकते हैं। आप अपनी रिएक्शन के पे स्टिक रहो। आप फिलहाल ये चीज़ तो भूल जाओ कि आपको क्या दिया है, अपना दिमाग बिल्कुल दिए हुए पार्ट पे खर्च मत करो। तुम्हें जैसे मैंने ऊपर इक्वेशन लिखना सिखाई है, धाए धाए लिख दो। At T equal to zero P C L five zero रहेगा, sorry P C L five A रहेगा, पी सी एल थ्री को मैंने ज़ीरो लिया, सी एल टू को मैंने ज़ीरो लिया।
इक्विलिब्रियम पे पहुँचते पहुँचते PCl5 में से ए माइनस एक्स हो गया, ये एक्स हो गया, ये एक्स हो गया, ठीक है। उसके बाद एक्स को हमने कन्वर्ट किया ए अल्फा, ए अल्फा और यहाँ पे ए अल्फा। समझ में आ रही है बात? बस खत्म। अब ये इक्विलिब्रियम पे है, तो अब इक्विलिब्रियम पे आप टोटल मोल्स भी निकाल लो। क्यों निकाल रहे हैं टोटल मोल्स? क्योंकि मोल फ्रैक्शन की बात की गई है। अगर मोल फ्रैक्शन की बात नहीं की जाती तो मैं टोटल मोल्स नहीं निकालती, ठीक है। तो ये मैंने टोटल मोल्स निकाले तो इक्विलिब्रियम पे मेरे को टोटल मोल्स मिल गए ए प्लस ए अल्फा। अब इसी इक्विलिब्रियम पे अगर कोई तुमसे पूछे कि PCl5 का मोल फ्रैक्शन लिख के दिखाओ तो क्या तुम नहीं लिखोगे? आता है ना तुम्हें मोल फ्रैक्शन लिखना PCl5 का, कैसे? जितने PCl5 के मोल्स हैं डिवाइडेड बाय टोटल मोल्स। ऐसी लिए तो मैंने कहा था मोल फ्रैक्शन निकाल लो, सॉरी टोटल मोल्स निकाल लो। वैसे ही PCl3 के इक्विलिब्रियम पे आपके कितने हो जाएँगे बताइए, मोल्स कितने हो जाएँगे? ये हो जाएगा मोल फ्रैक्शन हो जाएगा ए अल्फा अपॉन में ए प्लस ए अल्फा, ये हो जाएगा आपका ए अल्फा अपॉन में ये हो जाएगा ए प्लस ए अल्फा, बराबर। छोटी सी अगर कोई कैलकुलेशन मिस्टेक हो जाए तो उसको पकड़ने की कोशिश करना। अब आपको गिवन क्या दिया है? आपको गिवन पे ये दिया हुआ है क्वेश्चन के अनुसार कि इसी इक्विलिब्रियम पर, इसी इक्विलिब्रियम पे PCl5 के मोल फ्रैक्शन है 0.4, यानी कि A minus A alpha upon में A plus A alpha, this is equal to 0.4। क्या ये बात समझ में आ रही है? इसीलिए मैंने कहा था कि गिवन क्वेश्चन में क्या है इस पे तो अपना ध्यान सबसे आखिरी में लगाना, सबसे पहले क्वेश्चन की कंडीशन लिखना सीखना। और आपको गिवन में क्या दिया है? आपको गिवन में ये दिया हुआ है कि जो Cl2 है, इस बाबा Cl2 के इक्विलिब्रियम पे जो मोल फ्रैक्शन है, ये मोल फ्रैक्शन कितने हैं आपके 0.3। देखो क्वेश्चन सॉल्व करने लायक ही नहीं है, क्योंकि क्वेश्चन में ये वाली जो चीज़ है ना, ये आपको टू फाइंड करने को पूछ रहा है। आपको पूछ रहा है कि बताओ इक्विलिब्रियम पे PCl3 जो होगा उस PCl3 का मोल फ्रैक्शन क्या होगा। तो तुम्हें नहीं लगता इस इक्वेशन को देखकर कि ये वाली क्वांटिटी और ये वाली क्वांटिटी तो सेम लग रही है, दोनों के न्यूमरेटर भी सेम है, दोनों के डिनोमिनेटर भी सेम है, तो यानी कि एट इक्विलिब्रियम साफ साफ हमको दिख रहा है कि मोल फ्रैक्शन यानी कि X of PCl3 and mole, mole fraction of Cl2 both are equal. तो अगर Cl2 का मोल फ्रैक्शन आपको 0.3 दिया है तो देयरफॉर जो मोल फ्रैक्शन इक्विलिब्रियम पे PCl3 का आएगा वो भी 0.3 ही होगा, ठीक है। और लेट्स इमेजिन अगर आपको इक्वल नहीं भी दिया होता, नहीं भी दिया होता इक्वल या नहीं भी आ रहा होता इक्वल, तो हम इन इक्वेशंस को, अ, क्या करते, सॉल्व करते हैं, वहाँ से अल्फा की वैल्यू निकालते, फिर हो सकता है ए की वैल्यू भी निकालते, कुछ ना कुछ कंडीशंस दी हुई होती हैं और ए और अल्फा की वैल्यू निकलने के बाद फिर हम यहाँ पे सब्सटीट्यूट करते।
बट जो फंडामेंटल आइडिया होता है भेजे में, कम से कम वो तो तुम्हारे दिमाग में आ चुका है ना कि कैसे करना है। क्या कि जब भी कोई इक्वेशन दिखे पहले जल्दी से उसकी कंडीशंस बना लो। कंडीशंस बना लेने के बाद आप उसमें क्या करो, फिर देखो कि आपको क्या-क्या गिवन दिया है और आपकी कंडीशन के अनुसार वो वैल्यू और आपकी गिवन वैल्यूज उसको इक्वेट करो और इसी से आपकी समस्या का समाधान होगा। समझ रहे हो? बस, और इसमें कुछ भी नहीं था। तो अब हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन में मूव करते हैं। देखो सारे क्वेश्चन जितने भी न्यूमेरिकल्स में लिए जाएँगे, तुम्हें ऐसा लग रहा है कि इजी इजी है, बट स्टार्टिंग में हम इजी क्वेश्चन इसीलिए ले रहे हैं ताकि तुम्हें जब बाद में कठिन क्वेश्चन देखने को मिले तब तुम टूट ना जाओ, ठीक है। अच्छा, अब जैसे ये आप लोगों के सामने एक क्वेश्चन है कि अगर आपके पास जो सी ओ टू गैस है, अगर तुम्हें कोई ये कहे कि सी ओ टू गैस का भी डिकम्पोजिशन है, तो यस सी ओ टू गैस का भी डिकम्पोजिशन है, हम सी ओ टू गैस को डिकम्पोज कर रहे हैं। हमने सी ओ टू गैस को डिकम्पोज किया और हम लोगों के पास ये इक्वेशन दे दी गई और ये बोला जा रहा है कि इनिशियली हमने सी ओ टू के पास कितने मोल्स लिए थे, आपके, अ, टू मोल्स लिए थे, ठीक है। अच्छा, और इसके बाद अल्फ़ा की वैल्यू ये दी हुई है आपको चालीस परसेंट। तो आपको अभी इस क्वेश्चन का टू फाइंड क्या है, इस क्वेश्चन का टू फाइंड क्या है कि मोल्स आपको निकालने हैं इक्विलिब्रियम पर, ठीक है, टोटल मोल्स not moles. क्या कुछ कठिन? बिल्कुल नहीं, टूट पड़ो एकदम, अ, भूखे भेड़ियों के जैसे। बताओ क्या होगा। सबसे पहले सारा काम धाम छोड़ो, फटाफट इक्वेशन को पहले तो क्या कर लो, उसका एक्सप्रेशन लिख लो। लेकिन एक्सप्रेशन लिखते वक्त मेरी, मैं ऐसा करती हूँ, मुझे बाकियों का नहीं पता, मैं अपना बता रही हूँ, मैं पहले उसकी रिएक्टेंट साइड में अगर मेरे को स्टोकियोमेट्री टू दिख रही है ना, मैं तुरंत उसको हटा के पहले वन कर लेती हूँ। मुझे क्योंकि वो चीज़ पचती नहीं है मेरे पेट को, ठीक है, I can't digest, so therefore मैं उसको वन कर लेती हूँ। तो मैंने उसको कर लिया यहाँ पर सी ओ टू और उसके बाद यहाँ पे आ जाएगा सी ओ और यहाँ पे आएगा हाफ, यहाँ पे ओ टू। अब तुम्हें जो इनिशियल मोल्स लेना है, जो करना है करो। तो at T equal to zero मैंने इसके मोल्स ले लिए ए, जो कि मुझे क्वेश्चन में दिया हुआ है, बट फिर भी आदत से मजबूर, ये ज़ीरो ये ज़ीरो। फिर हम लोग पहुँचे इक्विलिब्रियम पे, तो ये हो जाएगा ए माइनस एक्स, ये हो जाएगा एक्स, ये हो जाएगा एक्स बाई टू। ध्यान रखना, गड़बड़ी मत करना। अब अल्फा में कन्वर्ट कर लेते हैं, तो ये हो जाएगा ए माइनस ए अल्फा, ये हो जाएगा ए अल्फा, ये हो जाएगा ए अल्फा बाई टू। समझ रहे हो? ओके। अब यहाँ पे ये मोल्स आ गए सबके इंडिविजुअल। अब आप टोटल मोल्स निकाल लीजिए इसके इक्विलिब्रियम पे जितने भी आते हैं। तो जब टोटल्स निकालोगे तो ऑब्वियस है कि इन तीनों को आप ऐड करोगे, तो ऐड करने पे ये आएगा A plus A alpha by two. अच्छा, ए की वैल्यू क्वेश्चन में ऑलरेडी दी हुई है। ए का मतलब होता है इनिशियल मोल्स, तो इनिशियल मोल्स आपने इस क्वेश्चन में कितने लेके रखे हैं, टू।
इस क्वेश्चन में अब बात आती है डीओडी क्या है, तो डीओडी पे भी बहस कर लेते हैं। तो डीओडी इस क्वेश्चन का दिया था चालीस परसेंट, तो चालीस परसेंट डजेंट मीन्स कि वहाँ पे आप चालीस डाल दोगे। चालीस परसेंट मतलब क्या होता है, चालीस बाय हंड्रेड, ठीक है, यानी कि चार बाय दस एंड चार बाय दस यानी कि जीरो पॉइंट फोर। तो अल्फा की वैल्यू यहाँ जीरो पॉइंट फोर पुट होगी। So therefore total moles at equilibrium will come out to be how much, two point four. ठीक है, सारे एकदम इजी इजी इलस्ट्रेशंस हैं, कुछ भी उनमें कठिन काम नहीं लिया गया है जिससे आपको ऐसा लगे कि अरे बाप रे तो समझ ही नहीं आ रहा है। पहला लेक्चर है डीओडी का, ठीक है, तो ऑब्वियस है कि उसमें इतना कोई कठिन काम नहीं लिया जा सकता कि जिसको देखकर तुम घबरा जाओ और ऐसा कुछ कर लो कि अरे यार ये टॉपिक तो स्किप करना है, क्योंकि इसमें स्किप करने लायक कुछ भी नहीं है। ठीक है, दिख रहा है कितना सिंपल है। सबसे पहले expression, the most important part. चलो अब इसमें आ जाते हैं हम लोग। अब जैसे मान लेते हैं आपके पास एक इक्वेशन दी है ए थ्री, ये आपका, इसको हमने डिसोशिएट कर दिया three times of A. Obviously आपको यहाँ पर गैस होंगे दोनों के दोनों, मैंने लिख नहीं रही हूँ, ठीक है। अच्छा, और उसके बाद यहाँ पे आपका जो डीओडी है, इस बार देखो गेम खेला क्वेश्चन वाले ने, क्वेश्चन वाले ने डीओडी ले लिया एक्स। अभी तक एक्स हम लोग क्या लेते आ रहे थे, एक्स मतलब कितना गया, और अल्फा को हम डीओडी लेते थे, बराबर। इस बार उसने एक्स ले लिया है किस चीज को, डीओडी को, तुम्हें कंफ्यूज करने के लिए कि देखो तुम कंफ्यूज होते हो कि नहीं होते हो वेरिएबल के चेंज होने से, बस और कुछ नहीं है। अच्छा कोई बात नहीं। अच्छा उसके बाद यहाँ पे ये जो ए थ्री था, इस ए थ्री की आपको इनिशियल कंसंट्रेशन दी हुई है। क्या दिया हुआ है, इनिशियल कंसंट्रेशन आपको दिया हुआ है ए। कंसंट्रेशन ध्यान से सुनना, ये आपका गिवन पार्ट है। और इस क्वेश्चन में अब तुम्हें टू फाइंड करना है वही जो ऊपर हमने फाइंड किया, टोटल मोल्स एट इक्विलिब्रियम। अब बोलो कितने होंगे, तो उसमें कोई घबराने की बात नहीं है, जैसे करते आ रहे थे वैसे ही करेंगे, लेकिन अब थोड़े से हमें वेरिएबल्स में हेर फेर करनी पड़ेगी। रीज़न क्योंकि हम कैसे लेते थे इनिशियल मोल्स को ए, लेकिन अब यहाँ पे इनिशियल मोल्स को ए तो नहीं ले सकते क्योंकि इनिशियल कंसंट्रेशन पे बात आ गई है। तो ऐसे में आप घबराओ मत कि कुछ इनिशियल मोल्स बी ले लिया, सी ले लिया, कुछ नहीं। जैसा काम हम किसमें करते आ रहे हैं आपके मोल्स में सिमिलरली कर रहे हैं, शांति से एकदम। मान लेते हैं हम में से किसी एक ने पेपर में घबराहट में initial moles at T equal to zero उसने बी फॉर बॉल ले लिया, तो उसमें कोई दिक्कत नहीं है, ये बी आ जाएगा, ये ज़ीरो आ जाएगा, ठीक है। अच्छा चलो कोई बात नहीं। अब आगे यहाँ पर एट इक्विलिब्रियम पे गाड़ी पहुँची। इक्विलिब्रियम में हमारी आदत क्या होती है, कुछ माइनस करने की। अब हम x minus करते आ रहे हैं, मैं तो एक्चुअली ऐसी ही सिखाई हूँ आपको, तो आप भी x ही माइनस करोगे। अब x तो लेकिन इस बार डीओडी दिया है यार, अब क्या करें, तो मान लेते हैं उस बंदे ने y minus कर दिया, ठीक है, और यहाँ पे उसने लिख दिया थ्री वाई। कोई बात नहीं, घबराना ही नहीं, एकदम पेशेंटली। अब नेक्स्ट स्टेप हम लोग क्या करते हैं, उसको अल्फा में कन्वर्ट करते हैं, ठीक है। हम क्या लिखते हैं, x equal to A alpha, ये हमारी हैबिट है, ठीक है, ये हमारी हैबिट है, लेकिन अब हैबिट में चेंज करना पड़ेगा। x की जगह आ गया y, a की जगह आ गया b और अल्फा की जगह आ गया x, बराबर कह रही हूँ मैं, हाँ। तो y की जगह पे अब आपने क्या सब्सटीट्यूट कर दिया, b mine, b minus B x, यहाँ पे क्या सब्सटीट्यूट कर दिया, थ्री बी एक्स, बराबर, हाँ बराबर। अब ये आ गया आपके कौन, ये आ गए आपके मोल्स, मोल्स कहाँ पे, इक्विलिब्रियम पे, कहाँ पे, इक्विलिब्रियम पे, ये आ गए आपके मोल्स। अच्छा ठीक है, अब क्योंकि क्वेश्चन में कंसंट्रेशन कंसंट्रेशन बक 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 करे जा रहा है, कंसंट्रेशन कंसंट्रेशन कंसंट्रेशन, तो अब इसमें लोग क्या करते हैं, कंसंट्रेशन निकालने के लिए वो उसको डिवाइड कर देते हैं वॉल्यूम से। चलो मैं भी कर देती हूँ, B minus B X by V, three B X by V. अब यहाँ पे आके उनकी गाड़ी अटक जाती है। क्यों अटक जाती है, कंसंट्रेशन आ गई, अब क्या करें। अब देखो आपको इस क्वेश्चन में गिवन दिया था कि इनिशियल कंसंट्रेशन कितनी है आपकी ए, इनिशियल कंसंट्रेशन, ठीक है, यानी कि आपके पास ये जो इनिशियली आपने ए थ्री के जो ये मोल्स लिए थे बी, अगर मैं इसको ही वॉल्यूम से डिवाइड कर दूं तो मेरे पास बी बाय कैपिटल वी का रेशो मुझे कितना दिया हुआ है ए, क्योंकि moles divided by volume is nothing but it is a concentration, बराबर, यानी कि ये मेरे पास इंफॉर्मेशन है, ये मेरे पास गिवन इंफॉर्मेशन है जिसे हम खा जाते हैं। अच्छा, अब इसकी इंफॉर्मेशन का मैं क्या कर सकती हूँ, इस इंफॉर्मेशन से जो ये मेरे टोटल मोल्स मुझको निकालने थे, देखो यहाँ से मेरे टोटल मोल्स क्या आ रहे हैं इक्विलिब्रियम पे, B minus B X plus three times of B X. तो अब ये कितना हो गया, बी प्लस, अच्छा बी माइनस बी एक्स, हाँ तो ये हो जाएगा B plus two times of B X, ये आ जाएगा। अब ये तो मेरे टोटल मोल्स आ गए, लेकिन क्वेश्चन में तो मेरे, अ, एक्स दिया हुआ था गिवन और क्वेश्चन में तो मेरा ए गिवन था, तो आंसर भी ए और एक्स के टर्म्स में ही आना था। तो यहाँ पे आने के बाद हम लोग ना क्या करते हैं, गड़बड़ी मार देते हैं कि अच्छा अब ना तो हमारे पास टोटल मोल्स आ रहे हैं, ना तो अब हमें ये आ रहा है, अब हम क्या करें। तो अब यहाँ पे हम लोगों का पूरा एकदम बैंड बाजा बज जाता है। तो उसमें अगर आप लोगों के पास मान लेते हैं इनिशियल कंसंट्रेशन यदि आपको दी हुई भी है ए, तो उसमें कोई घबराना नहीं है, उस क्वेश्चन को इनिशियल कंसंट्रेशन के साथ ही उसमें आप क्या करना, लेकर उसको मोल्स लेकर सॉल्व करना। क्यों, हम इसमें मान के चलेंगे कि लेट वॉल्यूम बी वन लीटर, खत्म।
अगर वॉल्यूम वन लीटर है और आपकी इनिशियल कंसंट्रेशन, अगर आपकी इनिशियल कंसंट्रेशन आपको कितनी दी हुई है ए, यानी कि B by one equal to A, therefore A equal to B, बराबर। और अगर ऐसा आ गया तो A plus two A X हो जाएगा और ए को अगर मैं कॉमन निकालूं तो वन प्लस टू एक्स, ये आ जाएगी आपकी टोटल मोल्स एट इक्विलिब्रियम की वैल्यू, ठीक है। तो अगर तुम उस चीज को कैपिटल वी के टर्म्स में कन्वर्ट करो, ऑप्शन रहेगा ना क्योंकि तुम्हारे पास, तो अगर ऑप्शन में जो तुम्हारा आंसर है अगर वो कैपिटल वी के टर्म्स में है तो उसे कन्वर्ट कर लेना, लेकिन अगर वो कैपिटल वी के टर्म्स में नहीं है, कुछ इस फॉर्मेट में दिया है, तो उसमें घबराना नहीं कि अब मैं कैसे कन्वर्ट करूं, मैं अटक गया, सीधा वहां पे अजम्पशन चलेगा लेट वॉल्यूम बी वन लीटर, ढाई से एकदम, ठीक है। तो यहाँ से दो चीजें सीखी, ऑप्शन को देखेंगे, ऑप्शन में देखने के बाद यदि ऑप्शन कैपिटल वी के टर्म्स में है तो हमको कोई दिक्कत नहीं है, जहां जहां बी फॉर बॉल दिख रहा है वहां पे A V A V put कर देने का, ये A V A V put कर देने का। और अगर ऑप्शन में कैपिटल वी नहीं दिख रहा है, यही वो पॉइंट है जहां पे लोगों को घबराहट हो जाती है, अब क्या करें, हम गलत कर रहे हैं, कुछ भी गलत नहीं कर रहे हो, वॉल्यूम को वन लीटर एज्यूम करो और उसको उठा के क्या कर दो, सब्सटीट्यूट मार दो, ठीक है। और बल्कि ये चीज तुम स्टार्टिंग से कर सकते थे, अगर मैं वॉल्यूम को वन लीटर मान लेती तो ए इक्वल टू बी आ जाता और मेरे को अपनी पूरी इक्वेशन बी के टर्म्स में सॉल्व करने की जरूरत नहीं बट फिर भी ये काम मैंने इसीलिए पेपर में एक इंसान का नेचुरल सोचने का तरीका जिस तरीके से जाता, मेरा ऐसे ही जाता, मैं ऐसे ही करती अगर मैं नेचुरली उस जमाने में सोच रही होती कि अच्छा पहले इसके मोल्स को मैं बी मान लेती हूँ, फिर बी में से वाई माइनस कर देती हूँ, तुम में से भी मैक्सिमम लोग नेचुरली यही मानेंगे, कोई भी नेचुरली ए को लेकर सॉल्व नहीं करेगा।
पूरी फिर भी ये काम मैंने ऐसा किया
अगर ए को लेकर सॉल्व करने में मैं दिखाती तुमको कि लो ए थ्री के नीचे ए लिख दो, जीरो लिख दो, ए माइनस एक्स कर दो, ये कर दो, तो तुम मुझसे ये पूछते कि आपने ए को वहां कैसे लिख दिया, वो तो कंसंट्रेशन है ना। एग्जैक्टली, तो इसीलिए पूरा डिटेल एक्सप्लेनेशन दिया है, ठीक है, बस और कुछ भी नहीं था उसमें। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट में हम लोग। एक और रिएक्शन आ गई तुम्हारे सामने, ए प्लस बी इक्विलिब्रियम में है सी प्लस डी के साथ, बराबर। अच्छा चलो ठीक है, अब यहाँ पे तुमको गिवन में मतलब इनिशियली, इनिशियली ए आपको दिया हुआ है चार ठोक, बी आपको दिया है चार, अच्छा, और उसके अलावा एट इक्विलिब्रियम पे भी आपको कुछ गिवन दिया हुआ है। इक्विलिब्रियम पे बोल रहा है, मैं लिख देती हूँ, बोल रहा है नहीं, at equilibrium two moles of C are formed, ठीक है, ये मैंने लिखा है ताकि आप स्टेटमेंट से समझ पाएँ, अ, कि किसका मीनिंग क्या होता है, अदरवाइज तुम्हें समझ में ही नहीं आएगा, मेरे समझने पे थोड़ी ना कुछ है। आपको इस रिएक्शन का केसी कैलकुलेट करना है, लेट्स इमेजिन। चलो कैसे करोगे इसका केसी कैलकुलेट? कुछ नहीं, क्या यहाँ पे डीओडी की कोई बातचीत हो रही है? ढेला भर बातचीत नहीं हो रही। अगर यहाँ पे डीओडी की कोई बातचीत ही नहीं कर रहा है आपका टीचर, आपका क्वेश्चनर, एग्जामिनर, तो आपको उसमें उसको बिल्कुल भी भाव नहीं देना है, बिल्कुल भी इज्जत नहीं देनी है। कैसे नहीं देनी है? जैसे करते आ रहे थे क्वेश्चन चुपचाप वैसे करते आओ। इनिशियली जीरो जीरो, इनमें से फोर माइनस एक्स, इसमें से फोर माइनस एक्स, इसमें का एक्स, इसमें का एक्स। अब आपको गिवन क्या दिया है? At equilibrium two moles are formed. Two moles, अच्छा किसके वो मैंने नहीं लिखा, ऑफ सी आर फॉर्म्ड। मान लो सी के दो मोल्स बने। ये जो मैंने नीचे इक्वेशन लिखी है, इस इक्वेशन में इक्विलिब्रियम पर सी के कितने मोल्स बन रहे हैं? इक्विलिब्रियम पे सी के एक्स मोल्स बन रहे हैं और क्वेश्चन वाले ने गिवन ये दिया है कि सी के इक्विलिब्रियम पे दो मोल्स बन रहे हैं। तो यानी कि अकॉर्डिंग टू गिवन कंडीशन तुम्हें क्या ये चीज ऐसा नहीं लगता कि क्वेश्चन वाला एक्स इक्वल टू ही आपको टू थमा दिया है? बराबर, ये तो बहुत अच्छी बात हो गई, एक्स इक्वल टू टू आ गया, समझ में आ गई बात। तो इसका मतलब एट इक्विलिब्रियम ए के कितने मोल्स? दो, बी के कितने मोल्स? दो, सी के कितने मोल्स? दो, डी के कितने मोल्स? दो। ये ए और बी में दो कैसे आया? Four minus x, four minus x किया ना मैंने। अच्छा, अब तुम्हें इसका क्या निकालना है? केसी। केसी के लिए वॉल्यूम पता होना चाहिए, वॉल्यूम तो आपको दिया नहीं है, है ना, वॉल्यूम तो आपको दिया नहीं है, तो क्या करें, इसमें वॉल्यूम को आप कैपिटल वी अज्यूम कर लो, ठीक है, कैपिटल वी अज्यूम कर लो। अगर आपने वॉल्यूम को कैपिटल वी अज्यूम कर लिया तो कंसंट्रेशन कितनी हो जानी है, two by V, two by V, two by V. अब मेरे हिसाब से इसका केसी तुम निकाल लोगे, ये काम मुझसे मत करवाओ, ये इतना ईजी है कि इसको करने में मुझे खुद को भी शर्म आ जाएगी, ठीक है। लेकिन ये बताने का तात्पर्य था इस क्वेश्चन से कि अगर डीओडी की बातचीत नहीं की जा रही है, ठीक है, अगर डीओडी की बातचीत नहीं की जा रही है तो आप उसमें ज़बरदस्ती डीओडी का कंसेप्ट ठूसेंगे नहीं, ठीक है, कोई ज़बरदस्ती नहीं करना है आपको क्वेश्चन, क्वेश्चन के साथ कि अरे तूने डीओडी नहीं पूछा, ऐसा कैसे हो सकता है, ठीक है, बिल्कुल नहीं, मतलब बिल्कुल नहीं, ख़त्म बात। नहीं पूछा, नहीं पूछा, हमें उसके साथ बहसबाजी, पंगा, लग झड़ाई, झगड़ा नहीं करना है, है ना, उसके साथ हाथापाई नहीं करनी, नहीं पूछा, नहीं पूछा, हमारा क्या जाता है, अच्छी बात है, हमारा ही काम बच गया। और दूसरी बात, हमेशा इक्वेशंस लिखो। इक्वेशंस लिखने के बाद आपको ये समझ में आता है कि आपको जो चीज़, अ, गिवन है वो उनमें से कौन है। हमेशा स्टार्टिंग में समझ में आ जाए ऐसा ज़रूरी नहीं होता, कुछ होशियार लोगों को आ सकता है। बट एक और क्वेश्चन देखते हैं, आपके पास ए टू है, ये इक्वली, अरे यार ये क्या हो गया, दो मिनट, हम्म। चलो, ये ए टू है, ये इक्विलिब्रियम में है टू टाइम्स ऑफ ए के साथ, बराबर। आपको इस क्वेश्चन में जो के पी आपके पास दिया हुआ है वो के पी की वैल्यू है टू बाई थ्री, ठीक है। और यहाँ पे जो पी आपके पास टोटल में दिया हुआ है वो दिया हुआ है one by two A T M. अच्छा, और यहाँ पे तुम्हें अल्फ़ा कितना है वो कैलकुलेट करना है, तो कैसे करेंगे? नो इश्यूज, शांति। आप पहले तो के पी का एक्सप्रेशन अल्फ़ा के टर्म्स में लिखो, खत्म। क्या गिवन है क्या नहीं है वो सब बात की टेंशन। तो ए टू इक्विलिब्रियम में है टू ए के साथ, तो जब रिएक्शन शुरू हुई तो उस वक्त मैं इस ए टू के मोल्स को ए मान लेती हूँ, इसके ज़ीरो। इक्विलिब्रियम पे पहुँचते पहुँचते आपकी जो रिएक्शन में है उसमें से ए माइनस एक्स हो गया, यहाँ पे टू एक्स हो गया। फिर इस इक्वेशन को मैंने अल्फा के टर्म्स में कन्वर्ट कर दिया, ये इस प्रकार से ये हो गया। केपी के लिए मुझे टोटल मोल्स की आवश्यकता पड़ेगी, तो टोटल मोल्स हम इक्विलिब्रियम पे कितने हैं वो निकाल लेते हैं। बोलो कितने हैं, ए माइनस ए अल्फा और ये two times of A alpha. तो टोटल मोल्स एट इक्विलिब्रियम मेरे पास आ गए A plus A alpha. Done, एकदम डन। अच्छा, अब आगे क्या, अब मुझे केपी का एक्सप्रेशन लिखना है। So how will I write the expression of KP? KP का एक्सप्रेशन किस तरीके से लिखा जाएगा? केपी इक्वल्स टू आपका जो राइट साइड है, राइट साइड में क्या है बताओ, ए फॉर एप्पल है, उसका प्रेशर, तो प्रेशर ऑफ ए, और क्योंकि उसकी स्टोकियोमेट्री टू है इसीलिए लेफ्ट साइड में जो एंटाइटी है यानी कि ए टू, उसका प्रेशर, अब क्योंकि उस बेचारे की स्टोकियोमेट्री वन है तो उसके पावर में कुछ नहीं आएगा। अब ये प्रेशर कैसे लिखते हैं ये तो नहीं पता हमको, पता है, सीखा है हम लोगों ने प्रीवियस क्लासेस में कि प्रेशर को हम कैसे लिखते हैं। हम कैसे लिखते हैं बताओ प्रेशर को? हम प्रेशर को इस प्रकार से लिखते हैं, जो भी उस पर्टिकुलर चीज़ का मोल फ्रैक्शन है। ए का मोल फ्रैक्शन बोलो कितना होगा, ए के moles divide by total moles, ठीक है। तो ए का मोल फ्रैक्शन होगा टू ए अल्फा अपॉन में ए प्लस ए अल्फा, ये इस तरीके से, इनटू में पी नॉट ये हमने ले लिया बराबर। अच्छा, ये उसके ऊपर मैंने स्क्वायर क्रिएट कर दिया, डिवाइड में ए टू, ए टू के मोल्स हमारे पास इक्विलिब्रियम में कितने हैं, A minus A alpha, divide में टोटल मोल्स इक्विलिब्रियम के, मोल फ्रैक्शन निकाल रहे हैं ना, यहाँ पे पी नॉट बराबर। अब जो जो कटता है उसे काट दो, तो देखो आप ए और ए कॉमन निकाल लूँगी तो ये हो जाएगा फोर, ये हो जाएगा अल्फा स्क्वायर और यहाँ पे आ जाएगा वन प्लस अल्फा का होल स्क्वायर, यहाँ पे आएगा पी नॉट और ये उसके ऊपर में स्क्वायर, ठीक है, समझ गए। अच्छा, डिनोमिनेटर में क्या आ जाएगा, ए ए कॉमन निकाल लिया, so one minus alpha one plus alpha और यहाँ पे आ जाएगा पी नॉट. अभी और क्या क्या कैंसिलेशन कर सकते हो, पी नॉट पी नॉट को भी उड़ा सकते हो, वन प्लस अल्फा को उड़ा सकते हैं क्या, हाँ बिल्कुल। तो ये हो जाएगा आपका फोर अल्फ़ा स्क्वायर, यहाँ पे पी नॉट एक ही बचा और डिनोमिनेटर में आ जाएगा one plus alpha one minus alpha, जिसमें हम बाद में A plus B A minus B की आइडेंटिटी लगा लेते हैं। ठीक है, हो सकता है बीच में मेरे से कहीं कैलकुलेशन एरर अगर हो जाए तो उसको आप खुद करेक्ट कर लेना। तो ये मेरे हिसाब से केपी आया, ठीक है, ये मेरा केपी है। अच्छा, अब इस केपी में मुझे गिवन क्या क्या है वो मैं पुट करती हूँ। इस क्वेश्चन में मुझे केपी की वैल्यू दी थी टू बाई थ्री, तो मैंने केपी की जगह डाल दिया two by three four alpha square, तो अल्फा तो मुझे कैलकुलेट ही करना है। इस क्वेश्चन का मुझे टोटल प्रेशर दिया था हाफ एटीएम, तो यहाँ पे मैंने डाल दिया हाफ, नीचे का तो वन माइनस अल्फा स्क्वायर मेरे कैलकुलेशंस का है, आप इसको कैलकुलेट कर लीजिए, है ना। तो कैलकुलेट कर लेंगे तो ये कितना आ जाएगा, two times of two minus alpha square, एक मिनट एक मिनट यहाँ गड़बड़ हो गई, two minus two times of alpha square equal to, ये कट गया तो यहाँ टू बचा और थ्री टू जा सिक्स अल्फा स्क्वायर ये आ गया, तो two equal to eight alpha square, so alpha square की वैल्यू आ जाएगी वन बाय चार, so alpha will be one by two, इस प्रकार से। ठीक है, अब माइनस वन बाई टू को इग्नोर करोगे क्योंकि obviously degree of dissociation negative नहीं हो सकता। हमने पहले ही बात की थी अल्फा हमेशा जीरो से लेके वन के बीच में लाई करेगा, so alpha is zero point five. If you want to convert it into percentage then percentage of alpha will be fifty percent. ठीक है, तो K P two by three आपको तब देखने को मिलेगा जब आपकी reaction two by third, sorry, जब आपको K P two by third तब देखने को मिलेगा जब आपकी रिएक्शन टू बाई थर्ड क्या हो चुकी होगी, डिसोशिएट हो गई होगी। ठीक है, सॉरी फिफ्टी परसेंट डिसोशिएट हो गई होगी। तो इस तरीके से काम करना है। तो अब यहाँ पे हम लोग इसके न्यूमेरिकल्स को रोकते हैं। इसके जैसे और न्यूमेरिकल्स मैं इसके बाद एक और नेक्स्ट वीडियो में लूँगी, उसके न्यूमेरिकल्स को हम थोड़ा सा कोशिश करेंगे उच्च स्तरीय रखने का। ठीक है, इससे थोड़े से कठिन, ये जो आज लिए गए बहुत ईजी ईजी लिए गए, सच that <clears throat> कि तुम लोगों को समझ में आए कि कंसेप्ट लगाना कैसे है। ठीक है, अदरवाइज पहले दिन ही धज्जियाँ उड़ जाती अल्फ़ा को देखते बराबर। तो I don't think कि अब इसमें धज्जियाँ उड़ेंगी, तुम बहुत ही कंफर्टेबल हो। लेकिन जाते जाते एक बहुत ही महत्वपूर्ण सूचना, एक कंसेप्ट होता है, उस कंसेप्ट को आपको थोड़ा सा ना याद रखना है। कैसे रखोगे, क्या है वो कंसेप्ट? हम लोग एक रिलेशन पढ़ रहे हैं, एक रिलेशनशिप पढ़ रहे हैं। ठीक है, तुम्हें याद होगा हमने लास्ट क्लासेस में भी कुछ रिलेशनशिप पढ़े थे K P, K C, K N, K X के बीच में, है ना। तो वैसे ही हम एक रिलेशनशिप पढ़ रहे हैं आज डीओडी एंड वेपर डेंसिटी के बीच में। अब वेपर डेंसिटी क्या होती है, ये चीज़ हमने मोल कंसेप्ट में पढ़ी है। अब अगर कोई भूल चुका है कि वेपर डेंसिटी क्या होती है तो वो जाए, जाकर वहाँ के वीडियोस को देखे और वापस आए, और जब वापस आएगा तब उसको ये बात भेजे में समझ में आ जाएगी, ओ this is known as vapour density. ठीक है, मैं पहले रिलेशनशिप लिखवा देती हूँ कि रिलेशनशिप क्या है वो तुम याद कर लो, लेकिन बाद में ये रिलेशनशिप आया कैसे ये भी मैं बता दूंगी, और इसके, अ, बेस पे, बेसिस पे कुछ न्यूमेरिकल हम लोग नेक्स्ट वाले वीडियो में देख भी लेंगे, ताकि लगाने में तुम्हें कोई तकलीफ ना आए। तो देखिए आपके पास रिलेशनशिप कुछ इस प्रकार से है। एम थ्योरेटिकल, एम थ्योरेटिकल क्या होता है? I think, uh, dipole moment, uh, सीखने के बाद आपको पता चल गया होगा, नहीं चला होगा तो अभी बात फिर से कर लेंगे। एम मिक्सचर, जहाँ पे इस कैपिटल एम का मतलब मोलर मास है, not mass, it is molar mass, ठीक है, ध्यान से, it is molar mass, ठीक है, it is molar mass. M theoretical upon M mixture one plus N minus one into alpha, ये आपका रिलेशनशिप है, ये आपका वो रिलेशनशिप है, ठीक है, जहां पे आप इस एम मिक्सचर को कई बार टीचर्स ऑब्जर्व्ड ये भी बोल देते हैं, ठीक है, या फिर इसको कई बार एक्सपेरिमेंटल भी बोलते हैं, बट ये आप लोगों का वो रिलेशनशिप है, याद रखोगे, ये वो रिलेशनशिप है। क्या है ये इस रिलेशनशिप में, क्या खास है इसमें, क्या है, इससे हमें क्या सीख मिलती है, उस पर भी बातचीत करते हैं, लेकिन एक एक करके रुको, इसको पहले मैं सुंदर तरीके से लिख देती हूँ। एम ऑब्जर्व्ड, ठीक है, जब हमने डायपोल मोमेंट पढ़े थे तो डायपोल मोमेंट में mu theoretical by mu observed याद आ रहा है, वहां पे था, हाँ याद आ रहा है ना, बस ये वही वाला है। तो यहाँ पे बस इस एम में कंफ्यूज मत हो जाना कि एम फॉर मास, यहाँ पे एम फॉर मास नहीं है, यहाँ पे एम फॉर मॉलिक्यूलर वेट है, ठीक है, यहाँ पे एम फॉर मॉलिक्यूलर वेट है, ठीक है। अब आगे क्या, अब आगे ध्यान से सुनेंगे कुछ प्रवचन से। अब मॉलिक्यूलर वेट को आपको कन्वर्ट करना है वेपर डेंसिटी में। तुम सभी ने मोल कंसेप्ट जब पढ़ा था उस दौरान आपने ये टॉपिक पढ़ा था इंपेरिकल फॉर्मूला मॉलिक्यूलर फॉर्मूला, तो वहां पे तुम्हें एक रिलेशनशिप सिखाया गया था। कुछ याद आ रहा है, कुछ याद आ रहा है कि मॉलिक्यूलर वेट और वेपर डेंसिटी के बीच में क्या होता है, बस ठीक है, vapour density is equals to two times of molecular weight या molecular weight equal to two times of vapour density, ऐसा कुछ धुंधला धुंधला कंफ्यूज वाली सिचुएशन में याद आ रहा होगा, बस ठीक है। तो वही वाली चीज़ हम लोग यहाँ यूज़ कर रहे हैं। कैसे यूज़ कर रहे हैं, देखो फॉर्मूला है हमारे पास कि आपकी जो वेपर डेंसिटी होती है, ठीक है, वेपर डेंसिटी को अगर मैं टू से मल्टीप्लाई कर लूँ तो वो आपका बन जाती है मॉलिक्यूलर वेट। क्या बन जाता है वो, मॉलिक्यूलर वेट बन जाती है। तो इस हिसाब से यहाँ पे जो एम थ्योरेटिकल है, इस एम थ्योरेटिकल यानी कि इस थ्योरेटिकल मॉलिक्यूलर वेट की जगह मैं टू इंटू वेपर डेंसिटी लिख सकती हूँ थ्योरेटिकल वाली, ठीक है, यहाँ पे लिख सकती हूँ वेपर डेंसिटी थ्योरेटिकल वाली नीचे मैं लिख सकती हूँ two into vapour density observed वाली, ऑब्जर्व्ड को तुम मिक्सचर भी लिख सकते हो, ठीक है, ऑब्लिक डाल के वहाँ लिख लेना, मैंने ऊपर मिटा दिया था। टू ऊपर का टू नीचे का कट गया, तो ये आ गया, ये आ गया आपका एक और रिलेशनशिप वेपर डेंसिटी के टर्म्स में। अब इस रिलेशनशिप से हमें मतलब क्या है, इसका मीनिंग क्या है, तो देखो एक्चुअल में होता क्या है, किसी भी रिएक्शन में ये जो न्यूमरेटर में लिखा गया है वेपर डेंसिटी थियोरेटिकल, ठीक है, वेपर डेंसिटी थियोरेटिकल, इसका मतलब होता है ऐसी वेपर डेंसिटी जो जब रिएक्टेंट डिसोशिएट नहीं हुआ था, ठीक है, जब रिएक्टेंट डिसोशिएट नहीं हुआ था विदाउट डिसोशिएशन, ये वो वेपर डेंसिटी है। डिसो, जब डिसोशिएशन नहीं हुआ ये तब वाली वेपर डेंसिटी है, बराबर। अब जब रिएक्शन इक्विलिब्रियम पे पहुँची तो उस वक्त रिएक्टेंट कम हो गया, प्रोडक्ट भी बन गए, है ना। तो अब वेपर डेंसिटी रिएक्टेंट की वजह से भी है और अब वेपर डेंसिटी आपके प्रोडक्ट्स की वजह से भी है, है ना। तो अब इसका मतलब ये वाली जो वेपर डेंसिटी है मिक्सचर या फिर ऑब्जर्व्ड, ये वो वाली वेपर डेंसिटी है जो इक्विलिब्रियम पर है, और इक्विलिब्रियम पे तो रिएक्टेंट भी होते हैं और इक्विलिब्रियम पे तो आप लोगों के प्रोडक्ट भी होते हैं, बराबर है, बराबर है, समझ में आ रही बात, बस खत्म, ठीक है। अच्छा, अब ऊपर में भी सेम वही भाषणबाजी, ये एम थियोरेटिकल मतलब ये वो वाला मोलर मास है, ये वो वाला मोलर मास है जब रिएक्शन डिसोशिएट आपकी नहीं हुई थी, ठीक है, जब वो अनडिसोशिएटेड था, जब रिएक्टेंट जैसे का तैसे ही था, और ये नीचे जब आप इक्विलिब्रियम पे पहुँच गए तो इक्विलिब्रियम पे पहुँच जाने के बाद आप लोगों के पास अब रिएक्टेंट भी है, आप लोगों के पास अब प्रोडक्ट भी है, बराबर। तो ये इस तरीके से, ठीक है। तो ये आ गया आप लोगों का दो रिलेशनशिप। अब अगर मैं इन दोनों रिलेशनशिप्स को कंबाइन कर दूँ तो मेरे पास, अगर मैं इन दोनों रिलेशनशिप को कंबाइन कर दूँ, जो कि मेरा अभी मूड नहीं है, तुम चाहो तो कंबाइन करके देख सकते हो, मुझको तो याद है ये रिलेशनशिप। अब इन दोनों रिलेशनशिप को अगर मैं कंबाइन करूँ और दोनों से अल्फा अगर इंडिविजुअली अल्फा की वैल्यू अगर मैं कैलकुलेट करने की कोशिश करूँ तो वेपर डेंसिटी थियोरेटिकल, ठीक है, minus vapour density VD observed, अच्छा अपॉन में क्या आ जाएगा आपका एन माइनस वन यहाँ पे इनटू में आ जाएगा आपकी वेपर डेंसिटी ऑब्जर्व्ड। ये मेरे पास फॉर्मूला बन के आ गया अल्फा का। सिमिलरली मॉलिक्यूलर वेट के टर्म्स में भी वही सेम बकवास, ठीक है, क्या आ जाएगा यहाँ पे आपका मॉलिक्यूलर वेट, यहाँ पे थियोरेटिकल, ठीक है, molecular mass theoretical minus molecular mass observed या फिर एक्सपेरिमेंट मिक्सचर अपॉन में एन माइनस वन इंटू में यहाँ पे क्या आ जाएगा मॉलिक्यूलर आपका ये आ, कौन सा वाला ऑब्जर्व्ड, ये इस तरीके से। इसको याद करने की कोई ज़रूरत नहीं है, कई बार पेपर में सवाल कैसा पूछ लेता है, आपको मॉलिक्यूलर वेट ऑब्जर्व्ड वाला पूछ लेता है। अब लेकिन इंफॉर्मेशन दी हुई होती है वेपर डेंसिटी की, तो वेपर डेंसिटी की इंफॉर्मेशन से आप पहले अल्फा निकालते हैं और अल्फा से कूद कर आप फिर ऊपर जाते हैं, फिर ऊपर अल्फा पुट करते हैं और फिर वहाँ से एम ऑब्जर्व्ड या एम थ्योरेटिकल निकालते हो। तो बेटर है कि अगर आप इन दोनों का ये रिलेशनशिप याद करोगे या तभी के तभी डिराइव अगर कर लोगे, अगर ऊपर के दो याद हैं तो यहाँ पे पर्टिकुलर वैल्यूज़ को टपकाओ और टपका लेने के बाद आपके पास आपका आंसर टपक के आ जाएगा। ठीक है। अच्छा, अब इसके बाद यहाँ पे एक बहुत ही इंपॉर्टेंट नोट है। वो इंपॉर्टेंट नोट ये है कि इमेजिन करो कल को अगर एन की वैल्यू वन हो गई तो, ठीक है, अगर एन की वैल्यू वन हो गई तो ऐसे में एन माइनस वन यानी कि one minus one equal to zero हो जाएगा। और ये जो एन माइनस वन है ये तो आप लोगों के डिनोमिनेटर में है, it is in denominator. और इतना मैथमेटिक्स तो तुमको आती ही है कि जब भी कोई भी क्वांटिटी डिनोमिनेटर में ज़ीरो लेकर आती है तो one by zero is not defined. तो इसका मतलब कोई भी रिएक्शन जिसके लिए एन की वैल्यू वन होगी उसके लिए ये ऊपर वाला कंसेप्ट not applicable है। ठीक है, उसके लिए ऊपर वाला जो कंसेप्ट है वो not applicable है। क्यों not applicable है, क्या ये बात भेजे में जा रही है? ये ऊपर वाला कंसेप्ट उन सारी चीज़ों के लिए not applicable है जहां पे एन की वैल्यू आपकी वन होगी। ठीक है, एग्जाम्पल में आप ले सकते हो, कल को अगर आपको डिसोशिएशन करना रहा किसका, एच आई का, या फिर आपको डिसोशिएशन करना रहा एन ओ का, तो अब कई लोगों के दिमाग में ये कंफ्यूजन का पिटारा आ रहा होगा कि ऊपर लिखे हुए इसमें एन की वैल्यू बोलिए आप क्या है, सबसे बड़ा डाउट। तो यहाँ पे कई लोगों के दिमागी घोड़े चल रहे होंगे कि एन मोल्स है, तो एन मोल्स नहीं है। अरे नहीं मैडम, हमने तो P V equal to N R T में एन को तो मोल्स ही पढ़ा था। बाबा जी यहाँ पे एन का मतलब मोल्स नहीं है, तो फिर यहाँ पे एन का मतलब क्या है, यहाँ पे एन का मतलब क्या है? तो देखो यहाँ पे N is a ratio. What is N here? N is a ratio. The most important part जहाँ पे लोगों के साथ बहुत गड़बड़ी होती है, ठीक है, एन is a ratio. किस चीज का रेशियो? समेशन। मैं सम नहीं लिख रही हूँ, सम की जगह सम लिख, समेशन का साइन डाल रही हूँ। समेशन करना है किसका? जितने भी आप लोगों के पास गैशियस प्रोडक्ट हैं, गैशियस प्रोडक्ट हैं, ठीक है, उनकी स्टोक्योमेट्री का। मैं एक दो एग्जांपल लेकर समझा भी देती हूँ कि मैं क्या कहना चाह रही हूँ। डिवाइड करना है समेशन किसका, जितने भी आपके पास गैशियस रिएक्टेंट है उन सारे गैशियस रिएक्टेंट की स्टोक्योमेट्री। ठीक है, ठीक है, जैसे कि एग्जाम्पल के तौर पर अगर आपके पास कोई रिएक्शन दी हुई है P C L five gas है और इधर पे बन गया P C L three gas है plus C L two gas, इसका आपको पूछा गया एन कैलकुलेट करो।
तो प्रोडक्ट में जितने भी गैस दिख रहे हैं उनकी स्टोक्योमेट्री का एडिशन, तो दो दिख रहे हैं और दोनों की स्टोक्योमेट्री वन वन है, तो two divide by one, so N की वैल्यू टू, ये ऐसे खत्म। अगर मैंने मान लेते हैं इसकी जगह अमोनिया ले लिया होता two times of N H three, इसको मैंने अगर डिसोशिएट किया होता N two plus H two. हाँ, बस इस बात का ख्याल रखना कि सभी गैस होने चाहिए, no liquid and no solids, ठीक है। तो बताओ यहाँ पे एन की वैल्यू क्या होगी, तो आपके रिएक्टेंट में, सॉरी प्रोडक्ट में आपको जितने भी गैस दिख रहे हैं उनका एडिशन, तो गैस आपको कौन कौन दिख रहा है आपके प्रोडक्ट साइड में, दोनों ही है एन टू और एच टू, तो एन टू यानी कि वन, एच टू यानी कि थ्री, तो ये फोर, फोर बाय रिएक्टेंट में कितना टू, यानी कि आ गया टू, ये इस तरीके से, ठीक है। अब जैसे two times of H I है, अगर आप इसको डिसोशिएट करोगे तो ये होगा H two plus I two, ठीक है। अब इसके लिए अगर आप एन निकालोगे तो यहाँ पे एच टू की स्टोक्योमेट्री वन, आई टू की स्टोक्योमेट्री वन, तो वन प्लस वन टू, और आई के आगे भी ये टू, तो ये कितना हो गया टू बाई टू वन। अब ऐसी इक्वेशंस जिनके लिए एन बराबर वन होता है, अब इनको यदि तुम जाकर इस कंसेप्ट में लगाओगे तो तुम्हें ये लगता है ये नॉट डिफाइंड वाला केस बन जाएगा। सो, जब भी किसी रिएक्शन के लिए एन इक्वल टू वन रहेगा तो ऐसे में आप कभी भी उसमें ये वाला कंसेप्ट अप्लाई नहीं करोगे, ठीक है, कभी नहीं मतलब कभी भी नहीं, ठीक है। इसके ऊपर जो इलस्ट्रेशन है हम लोग नेक्स्ट वीडियो में उसी इलस्ट्रेशन से शुरुआत करेंगे, और उसके अलावा कुछ भारी भरकम इलस्ट्रेशंस लेने की मैं कोशिश करूँगी। तुम्हें मेरी तरफ से मैं कोशिश करूँगी भारी भरकम, हो सकता है तुम्हें भारी भरकम वो ना लगे, ठीक है। इसके बाद का जो वीडियो रहेगा वो भी एक इलस्ट्रेशन वाला वीडियो रहेगा। फिर हमारी जो कल की क्लास रहेगी वो आपका ली चार्टिलियर्स प्रिंसिपल पे रहेगी, बट ली चार्टिलियर प्रिंसिपल सीखने से पहले हम रिएक्शन क्वेश्चन क्या होता है वो सीखेंगे, और उसके बाद ली चार्टिलियर प्रिंसिपल किस किस फैक्टर्स की वजह से मतलब आप इक्विलिब्रियम को अफेक्ट कर सकते हो पहले वो पढ़ेंगे। जैसे हमने पढ़ा था ना इक्विलिब्रियम इससे अफेक्ट नहीं होती, उससे अफेक्ट नहीं होती, ये वो फलाना ढिमका, वो सब पढ़ेंगे। फिर बाद में ली चार्टिलियर प्रिंसिपल, ठीक है। और उसके बाद मेंस की नज़र से तो देखो हमारा टॉपिक खत्म हो जाएगा, लेकिन एडवांस में फिर बाकी दो टॉपिक्स भी आते हैं, एक साइमल्टेनियस इक्विलिब्रिया और एक थर्मोडायनेमिक एस्पेक्ट, ठीक है। बल्कि थर्मोडायनेमिक एस्पेक्ट का एक छोटा सा पार्ट बहुत ही फेमस है मेंस में, बट एक एस्पेक्ट जो है उसका थोड़ा सा डिटेल वाला वो ज़्यादा फेमस नहीं है मेंस में, तो वो तो फिलहाल दूर की बात है। अभी इसके बाद एक और वीडियो लेसन जिसमें कंप्लीटली न्यूमेरिकल्स रहेंगे, और उसके बाद कल की क्लास में हम रिएक्शन क्वेश्चन सीखेंगे कि what do you mean by the term reaction quotient, small topic. And उसके बाद कौन-कौन से फैक्टर्स किस तरीके से आपके इक्विलिब्रिया कांस्टेंट को अफेक्ट करते हैं, ठीक है। चलो तो फिर इस चीज़ को भी ओवर करते हैं।